चलिए, good evening to all of you. आइए क्लास को आगे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हम्म, अर्थक्वेक का कंप्लीट हो गया एप्लीकेशन वाले, अभी अपलोड हो जाएगा जो क्लास, अगर हाँ अपलोड शायद हो गया है, ठीक है। अर्थक्वेक कब रिवीजन चलेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको हम बता देंगे। वैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आपको अभी देखना है तो पीडीएफ अपलोड है, क्वेश्चन क्वेश्चन केवल, और क्वेश्चन आंसर के साथ देखना है तो आप देख सकते हैं अभी जब चलेगा, ठीक है। चलिए आइए wwe देखते हैं, इसमें कुछ बचा हुआ है, ये कल खत्म होगा, ठीक है। और कल अगर ये खत्म हो जाएगा तो फिर हम शुरू करेंगे अपना सॉइल, ठीक है। तो एस एम एफ ही फिर चलेगा। चलिए, क्योंकि आरबीटी और wwe दो सब्जेक्ट खत्म हो गया आपका, हो जाएगा, और फिर तीसरा सब्जेक्ट एस एम एफ ही चालू करेंगे, फिर सर्वे, इस तरह से आपके सारे सब्जेक्ट मतलब रिवीजन करवा देंगे, ठीक है। और सॉइल में भी काफी कुछ चीजें कवर करवानी है, ठीक है, जिसको आप लोग की डिमांड है सर ये टॉपिक करवा दीजिए, तो वो टॉप टॉपिक नोट किए हैं सब वहां पर लेके आएंगे, ठीक है, करके डिस्कस करेंगे। चलिए, तो सभी लोग आ जाइए, क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए फटाफट फटाफट, ठीक है। पीडीएफ एप्लीकेशन पर मिलेगा। सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए काफी तेजी से, ताकि सब लोग जुड़ जाएं जो लोग नहीं आ पाए हैं। चलिए, एक क्वेश्चन आप लोग की बहुत ज्यादा डिमांड थी कि सर ये वाला क्वेश्चन हमें मिल नहीं रहा है, डिमांड था आप लोग का, सबसे ज्यादा डिमांड था ये, पिछले साल भी डिमांड पर था कि सर सर ये वाला क्वेश्चन हमें मिलता नहीं, कहां पर मिलेगा, ठीक है। चलिए ये वाला क्वेश्चन हम लेके आ गए हैं, ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा है, हाईलाइटेड क्वेश्चन। ये बहुत बार आप लोग कहते हैं कि सर लाइए लाइए, मैं मुझे मैं पा नहीं रहा हूं एग्जाम, कहां से लिखूं, तो यही क्वेश्चन जो है हम लेकर आ गए हैं पहले, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25, ठीक, इसकी बात करते हैं। जल वितरण प्रणाली कितने प्रकार की होती है, गुरुत्व प्रणाली एवं पंपन प्रणाली की सचित्र व्याख्या कीजिए। ये क्वेश्चन जो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो देते हैं उसी में पहले नंबर पर ही ये क्वेश्चन है, और इसीलिए आप लोग भी परेशान होते हैं सर। और ये क्वेश्चन पूछा भी है, ये क्वेश्चन सन 2018 या 17 में पूछा भी था ये क्वेश्चन, इसीलिए आप लोग इसको परेशान भी होते सर ये तो हम पढ़ाए भी नहीं। सही बात है, एप्लीकेशन पर नहीं पढ़ा पाए थे वहां पर, क्योंकि ये सिलेबस में था भी नहीं, लेकिन एग्जाम में पूछ लेता है, तो इसलिए हम जब भी मोस्ट पढ़ाते हैं ना तो जरूर इस क्वेश्चन को एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आप लोग एग्जाम में लिख सके। देखिए एग्जाम में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हमारे नो, नोट्स वगैरह में नहीं, वो भी आ जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं।
ठीक है, चलिए, तो जल वितरण प्रणाली कितने प्रकार की होती है, गुरुत्व प्रणाली एवं पंपन प्रणाली की सचित्र व्याख्या कीजिए। How many type of water distribution system are there, explain gravity system, pumping system with a pictorial description. ठीक है, तो यहां पर टोटल तीन टाइप की हमारे क्या है, जल वितरण प्रणाली है। कितने प्रकार की जल वितरण प्रणाली है? तीन प्रकार की। एक तो ग्रेविटी ग्रेविटी मेथड, दूसरा पंपिंग मेथड, तीसरा combined gravity and pumping method. यानी कि एक हमारा जो है गुरुत्व प्रणाली है, दूसरा पंपन प्रणाली है, तीसरा संयुक्त गुरुत्व एवं पंपन प्रणाली है। ठीक है, तो ये तीन टाइप के हमारे क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। ठीक है, अब ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, अगर हम बात करें ग्रेविटी का, सचित्र की बात कर रहा है, तो इस प्रकार से आप चित्र भी बनाइए। ठीक है, देखिए इस प्रकार से आपको चित्र भी बनाना है। जैसे ये सोर्स ऑफ वाटर है, अब सोर्स ऑफ वाटर क्या हो सकता है, जैसे कोई नदी पानी बह रहा है ना, अब नदी में जब पानी बहता हुआ जाता रहता है तो वही नदी से ही हम लोग क्या करें, कोई नहर के माध्यम से उस लोकल एरिया में क्या करें, पानी लेकर जाएं, किसी लोकल एरिया में आसपास के क्षेत्र में पानी लेकर जाएं। तो किसकी मदद से लेकर जाते हैं हम लोग? यहां पर भाई कोई नदी ऐसे बहता रहता है, देखे होंगे नदी बहते हुए इस प्रकार से ऐसे, और यहीं पर हम लोग क्या करते हैं, बांध बना देते हैं ऐसे। बांध बनाने बता, बनाएंगे जब तो यहाँ पर पूरा पानी इकट्ठा होने लगता है, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, रिजर्वायर या फिर स्टोरेज टैंक कहेंगे। ठीक है, स्टोरेज टैंक भी बनाते हैं और फिर वहीं से पानी को छोड़ते हैं। तो पानी क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पानी काफी तेजी के साथ जिधर ढाल रहता है उसी तरफ पानी आता है। तो ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेविटी मेथड। ग्रेविटी मेथड क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से ऊंचाई से पानी नीचे की तरफ आता है। ठीक है, तो इसी को हम लोग गुरुत्वीय वृद्धि कहते हैं। तो ये टैंक से भी पानी को जो है लोकल एरिया में भेजा जाता है ग्रेविटी सिस्टम के द्वारा, और कहीं पर भी जलाशय जो बनाते हैं वहां से भी पानी को भेजा जाता है। ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा ग्रेविटी मेथड। जब जल को स्रोत से, जैसे झील, जलाशय, स्टोरेज टैंक इत्यादि किसी ऊंचाई पर स्थित हो और वित, और वितरण क्षेत्र निचले तल पर बसा हो, यानी कि जहां पर पानी देना है वो निचले जो है एरिया में हो, तो तब जल की आपूर्ति गुरुत्वीय विधि द्वारा किया जाता है। गुरुत्वीय विधि इसलिए इसको कह रहे हैं क्योंकि इसमें ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पानी ऊपर से नीचे जाता है। ठीक है, आगे बात करेंगे, यह विधि सस्ती होती है और विश्वसनीय होती है क्योंकि इसमें दाब की आवश्यकता नहीं होती, प्रेशर की आवश्यकता नहीं है, इसलिए इसमें कोई पंप लगाने की जरूरत नहीं है, इसलिए सस्ता है क्योंकि डायरेक्टली पानी ऊपर से छोड़ोगे काफी तेजी से निचले क्षेत्र में जाएगा। तो ये क्या कहा जाएगा, ग्रेविटी मेथड।
आगे बात करते हैं हम लोग पंपिंग मेथड में। पंपिंग मेथड में क्या होता है कि हम लोग पंप के द्वारा पानी को क्या करते हैं, पहुंचाते हैं। ये वहां पर जाता है, जैसे पानी हमें समान तल पर है, मान लीजिए कि जहां से सोर्स ले रहे हैं पानी का, यहां पर नदी या फिर हमारा कहीं रिजर्वायर है, और जहां पर पानी ले जाना है वहां का भी लेवल ठीक इसके समान है, जमीन का लेवल। तो पानी फिर ग्रेविटी सिस्टम के द्वारा तो जाएगा नहीं, फिर हमें क्या करना पड़ेगा, पंप की मदद से प्रेशर से पानी भेजना पड़ेगा, चाहे जिस एरिया में भेजना हो, ठीक है। तो ये जो है, जब जल स्रोत, जब जल का स्रोत या वितरण क्षेत्र किसी समान तल पर हो, तब क्या करेंगे, ये पर हो या विवरण क्षेत्र ऊंचाई पर स्थित हो, ऊंचाई पर होगा तब पर भी हम लोग पंपिंग के ही थ्रू लेकर जाएंगे। तो ऐसी दशा में जल की आपूर्ति पंपिंग सिस्टम द्वारा करते हैं। किसके द्वारा करते हैं? पंप के द्वारा करते हैं, ठीक है। और यह विधि अविश्वसनीय है और महंगी होती है। अविश्वसनीय इसलिए है कि पंप कभी भी खराब हो सकता है, पंप कभी भी खराब हो सकता है, इसीलिए इसको अविश्वसनीय कहेंगे। और महंगी भी है क्योंकि पंप का उपयोग करेंगे, ठीक है, क्योंकि यह दाब पर निर्भर करता है, ठीक है। जब दाब आएगा तभी पानी जाएगा, अगर पंप खराब हो गया तो पानी जाना बंद। और ऊपर क्या है, विश्वसनीय इसलिए है वो कि भैया ग्रेविटेशनल फोर्स तो हमेशा रहेगा ना, तो पानी हमेशा जाता रहेगा बराबर, जब भी जरूरत होगा तब भी भेजेंगे, ठीक है। तीसरा बात करते हैं combined gravity and pumping method. Combined gravity and pumping method में अगर क्या होता है, जब हम लोग जैसे अभी हमारा क्या है यहां पर जो है ये दोनों विधि का उपयोग किया जाए, कंबाइंड ग्रेविटी एंड पंपिंग, यानी कि इस विधि में जल को ऊंचाई पर स्थित किसी रिजर्वायर में इकट्ठा कर लेते हैं, फिर ग्रेविटी मेथड द्वारा क्या करते हैं, लोकेलिटी में क्या करेंगे, जल को वितरण करते हैं यानी भेजते हैं। जैसे सोर्स से हमें पानी निकालना है, अब सोर्स से पानी कैसे निकालते हैं, जो स्टोरेज टैंक आप लोग बनाते हैं, स्टोरेज टैंक जब आप लोग बनाते हैं देखे होंगे ना, ओवरहेड टैंक हर जगह शहर शहर में बना होता है, और उसमें क्या होता है कि समरसिबल द्वारा पानी को क्या करते हैं, निकालते हैं। तो सोर्स से पानी को क्या करते हैं, पंप द्वारा रिजर्वायर में लेकर जाते हैं, या फिर टैंक में स्टोरेज टैंक होगा, उस स्टोरेज टैंक में क्या करेंगे, लेके जाएंगे, चाहे रिजर्वायर के चाहे स्टोरेज टैंक के ही। अब उस स्टोरेज टैंक में पानी को भर देते हैं, फिर पानी ऊपर से छोड़ते हैं लोकल एरिया में, तो ग्रेविटेशनल सिस्टम द्वारा क्या करेंगे, छोड़ेंगे। तो ग्रेविटी मेथड को अपनाकर क्या करेंगे, पानी को छोड़ेंगे। तो यानी कि पानी को नीचे सोर्स से लेने में क्या हुआ, पंप का उपयोग हुआ, और फिर पानी को डिस्ट्रीब्यूट करने में क्या हुआ, ग्रेविटी सिस्टम का उपयोग किया गया। तो इसका मतलब यहां पर दोनों जो है विधि उपयोग की जा रही है, तो इसको बोलेंगे कंबाइंड या फिर संयुक्त जो है गुरुत्वीय या फिर पंपन प्रणाली या पंपन मेथड। तो इसमें जो है दोनों मेथड उपयोग किया जा रहा है। तो ये क्वेश्चन बहुत लोग कहे हमसे फोन करके भी, सर इसका उत्तर नहीं मिल रहा है सर। अब उत्तर मिल गया आप लोग को। मैं बोला था ना कि जब भी पढ़ाऊंगा तो जो चीजें छूटी हैं या नहीं है वो जरूर लेकर आऊंगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। वितरण पाइपों के विन्यास को सूचीबद्ध कीजिए, किन्हीं दो किन्हीं दो को विस्तार में समझाइए। ये भी क्वेश्चन आप लोग जो है आ, नोट्स में आपके नहीं है, ये भी नोट कर लीजिएगा, ऊपर वाला और ये वाला, ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 की अगर बात करें तो वितरण पाइपों के विन्यास को सूचीबद्ध कीजिए तथा किन्हीं दो को विस्तार में समझाइए। List the layout of distribution pipe and explain any two in details. एक क्वेश्चन तो इस तरह से पूछा। दूसरा क्वेश्चन पूछा है क्या, पानी को पहुंचाए जाने की प्रणाली का वर्णन करें। एक क्वेश्चन 2022 में पूछा, एक क्वेश्चन 2021 में पूछा, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन पूछे हुए ही हैं, तरीका अलग अलग है पूछने का, लेकिन उत्तर सेम क्या है, एक ही बनेगा। आई बात समझ में? तो क्वेश्चन खूब आपसे घुमाएगा, तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि क्वेश्चन देखिए यहां कह रहा है पानी को पहुंचाए जाने की प्रणाली। अब पानी को जो पहुंचाएंगे वो उसके लिए प्रणाली क्या अपनाएंगे, यही प्रणाली अपनाएंगे, पानी को पहुंचाना है अगर। और वितरण पाइपों के विन्यास को सूचीबद्ध कीजिए तथा किन्हीं दो को विस्तार में समझाइए। तो हम चारों आपको समझा दिया, पर चार क्या है, चार यहां पर हमारे जो है लेआउट बनेंगे, लेआउट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ठीक है। तो यहां पर हमारे चार जो है लेआउट बनते हैं। पहला है डेड एंड सिस्टम या ट्री सिस्टम, दूसरा है ग्रिड आयरन या फिर रेक्टेंगुलर सिस्टम, तीसरा है सर्कुलर या फिर रिंग सिस्टम, चौथा है रेडियल सिस्टम, ठीक है। तो ये चार यहां पर हमारे क्या है, सिस्टम है। एक एक करके थोड़ा सा देखते हैं, एग्जाम में ये पूछे भी जाती हैं, जेई में भी क्वेश्चन इससे पूछता है, ठीक है। wwe की क्लास यूट्यूब पर नहीं चलेगी, हम बार बार आपको बता दिए। ड्राइंग की क्लास, wwe ड्राइंग की क्लास एप्लीकेशन पर है, वहां से जाकर पढ़ सकते हैं। इंडिविजुअल भी उसका कोर्स अवेलेबल है, ठीक है। बहुत ज्यादा चार्ज नहीं, सिर्फ दो सौ रुपए चार्ज है। या तो पुराना क्लास है उससे पढ़ लीजिए, क्योंकि उसको चलाना बहुत टिपिकल काम है भाई, मैं पहले ही बता चुका हूं आप लोग को, ठीक है। क्योंकि इतना आपको पढ़ा रहे हैं, इतने में सोचिए कि हालत खराब हो जाती है अकेले पूरा बनाना और चलाना। चलिए आगे बात करते हैं डेड एंड सिस्टम या ट्री सिस्टम, ठीक है। अब डेड डेड एंड सिस्टम की अगर बात करें हम, डेड एंड सिस्टम या फिर ट्री सिस्टम की बात करें, ये डेड एंड क्यों नाम दे रहे हैं? डेड एंड इसलिए नाम दे रहे हैं क्योंकि इसका ये क्या होता है, ये पाइप का जो अंतिम सिरा है ना, वहीं पर जाके ये बंद हो जाता है, ठीक है। तो ये नीचे बनाया गया है लेआउट, अभी दिखाते हैं। ये लेआउट अनियमित, इरेगुलर या पुराने कस्बों के लिए प्रदान किया जाता है, यानी कि जो पुराने शहर बसे हैं वहां पर ये लेआउट ज्यादा उपयोग करते हैं। एडवांटेज क्या है, इसके फायदे क्या हैं?
इसमें डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है, यानी कि कहीं पर आगे पाइप वगैरह फटेगी या टूटेगा, कुछ भी लीकेज होगा तो वहां से कहीं से भी पीछे से बंद करके आगे का हम लोग बना सकते हैं। वा, वा, जो है वाल्व्स की संख्या इसमें बहुत कम लगती है, छोटे छोटे पाइपों का भी इसमें उपयोग किया जाता है। ठीक है, यहां पर देखिए ट्री सिस्टम कैसे होगा, जरा यहां पर देखिए। जैसे ये क्या है हमारा, ये हमारी कोई मेन पाइप ऐसे जा रही, देख रही हैं ये क्या है, ये कोई हमारी मेन पाइप है। ठीक है, अब इस मेन पाइप से क्या होगा कि यहां से इस प्रकार से हमारी एक डिस्ट्रीब्यूशन पाइप निकलेगी, फिर इससे जो है हमारा एक पाइप निकलेगा और फिर यहीं से यह पानी क्या होगा, ऐसे चारों तरफ जहां जहां जरूरत होगा वहां पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। इस प्रकार से यहां पर भी पाइप जाएगा, ब्रांच पाइप, और फिर ब्रांच पाइप से फिर पानी यहां पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। मेन पाइप से सब मेन पाइप जाएगा, जिसको हम लोग सब पाइप बोलते हैं। सब पाइप से ब्रांच पाइप ऐसे निकलेगा और फिर यहां से ऐसे निकलकर फिर यहां पर जाकर एंड हो जाएगा। यानी पानी का वहां पर क्या हो रहा है, अंतिम सिरा बंद हो जा रहा है, इसीलिए इसको डेड एंड बोलते हैं। ये सी सी वी इसलिए कट ऑफ वाल इसको बोलते हैं। कट ऑफ वाल मतलब क्या होता है, गेट वाल भी इसको कह सकते हैं हम लोग। क्या कह सकते हैं, गेट वाल्व, यानी कि इसको अगर बंद कर देंगे तो पानी आगे नहीं जाएगा। तो इसीलिए सुविधाजनक यह है कि अगर ये कट ऑफ या गेट वाल्व बंद कर दिए तो पानी आगे नहीं जाएगा, तो आगे को जो है जहां पर कोई प्रॉब्लम है वहां पर उसको बना सकते हैं। तो ये फायदे इसके हैं। ये लेआउट सस्ती और इसकी क्रियाविधि काफी आसान होती है, इसीलिए इसका उपयोग ज्यादा शहरों में, जो पुराने शहर हैं वहां पर यूज किया जा रहा है। इसका डिसएडवांटेज क्या है जरा इसको समझिए कि बंद सिरे होने के कारण जल के अशुद्ध होने की संभावना अधिक होती है। अशुद्ध होने की संभावना कहां से आएगी जरा देखिए कि अब यहां पर पानी जब जाएगा तो यहीं पर अंत हो गया, ठीक है। अब ये पानी क्या होगा ना कि इसमें हमेशा भरा रहेगा। अब जैसे नया पानी सप्लाई जब भी होगा ना, तो जो भी कोई व्यक्ति वहां पानी भरेगा तो पहले वो वाला पानी निकलेगा, ठीक है। अगर वो पानी नहीं निकला तो उसमें हमेशा भरा रहेगा। आई बात समझ में, आगे वाले बस यूज करेंगे, मान पीछे वाले नहीं यूज करें तो कुछ दिन तक वहां पर पानी भरा रहेगा, तो इसलिए वो अशुद्ध भी हो जाएगा। कट ऑफ वाल को बंद करने से पानी का बहाव अन्य लोकलिटीज में क्या होता है, बाधित हो जाता है। जैसे ये कट ऑफ वाल या गेट वाल में यहां पर बंद कर देंगे ना तो इधर वाले एरिया में पानी ही नहीं जाएगा, तो पूरे एरिया में पानी बंद हो जाता है। यही क्या है इसका डिसएडवांटेज है। जैसे जैसे पानी आगे बढ़ता जाता है वैसे ही शीर्ष हानि क्या होती है, बढ़ती जाती है। शीर्ष हानि क्यों बढ़ती है? क्योंकि शीर्ष हानि इसलिए बढ़ेगी क्योंकि अलग अलग पाइपों में पानी क्या होता जाता है, और जितना पाइप का यहां पर क्या होगा, डाया भी कम होता जाता है। डाया कम होगा तो क्या होगा, उतना लॉसेस होंगे ना। अचानक डाया परिवर्तन पर क्या होता है, पानी में लॉसेस होता है उसके हेड में, तो इससे क्या होगा, प्रेशर भी कम हो जाता है धीरे धीरे। जब हेड लॉसेस होंगे, ऊर्जा में हानि होगी उसके, तो यहां पर प्रेशर भी कम हो जाएगा आगे जाते जाते लास्ट में, ठीक है।
आगे बात करेंगे, अग्निशमन मांग के लिए प्रणाली उपयुक्त नहीं है। अग्निशमन मांग के लिए यह प्रणाली ज्यादा उपयुक्त नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जैसे अगर बीच में फायर हाइड्रेंट कहीं पर लगा दिए तो अगर फायर हाइड्रेंट खोल दिया गया बाय द वे जरूरत है तो आगे फिर पानी ही नहीं जा पाएगा, तो ये थोड़ा सा क्या होगा, नुकसानदायक रहता है। ठीक है, आई बात समझ में। आगे बात करेंगे हम लोग यहां पर, आगे बात करते हैं कि जैसे जैसे पानी आगे बढ़ता जाता है वैसे वैसे शीर्ष हानि बढ़ती जाती है ना, तो और पाइप का जल भी दाब क्या होता है, कम हो जाता है। तो ये तो आपको बता ही चुके, डेड एंड पर उपचारित जल का वेस्ट हानि जो होता है, तो ये आपका क्या होता है, या जरा देखिएगा कि यहां पर जो हमारा ये पानी भरा होगा, जो यहां पर क्या होता है, गंदा हो जाता है या कह सकते हैं कि दूषित हो जाता है, एक तरह से कह सकते हैं वहां पर, यानी कि वो पानी क्या होगा, वो बेस्ट हो जाता है। भाई बाद में अगर खोल कर निकालेंगे तो पानी क्या होगा, पूरा वेस्टेज रहेगा। तो पानी की यहाँ पर हानि बहुत होती है। यह प्रणाली वेल प्लान्ड नहीं होती, पहले से प्लान नहीं होती। जैसे कोई घर बना लिया फिर उसी से पाइप जोड़ दिए, फिर कोई घर बनाना फिर उसी में पाइप जोड़ दिए, तो ये पहले से प्लान नहीं की गई होती है। पुराने शहरों के लिए ये ज्यादा उपयुक्त होता है। आगे बात करेंगे ग्रिड आयरन, वो तो इंड था, डेड इंड सिस्टम था, ये ग्रिड आयरन या रेक्टेंगुलर सिस्टम है। यहां पर ये जो हमारे नए शहर बसते हैं, पहले से प्लान कर दिया जाता है कि इस तरह से हमें प्लाट जो है क्या करना है, बनाना है। तो अब यहां पर मेन पाइप ऐसे डलेगा, मेन पाइप से क्या होगा, सब मेन पाइप ऐसे जाएगा इस प्रकार से। तो ये सब मेन पाइप निकलेगा और फिर यहां से भी इस पाइप लगी रहेगी, यानी इधर से उधर से चारों तरफ से पानी क्या होगा, जाता रहेगा बराबर। ठीक है, यह प्रणाली डेड इन सिस्टम का सुधरा हुआ रूप है, उसी को क्या किए हैं, थोड़ा सा मॉडिफाइड कर दिए हैं। यह प्रणाली वहां अपनाई जाती है जहां कस्बा शहर वेल प्लान्ड हो और सड़कें आयताकार हो। तो ये सड़कें जहां आयताकार होंगी वहीं पर इस तरह के क्या करेंगे, अपना सकते हैं। और पहले से वहां पर क्या हो, लोग जब बस रहे हो तो पहले से प्लान करके पाइपलाइन बिछा दी जाती है और उसी में लोग घर बनाते हैं बीच बीच में। ठीक है, इस प्रकार से। इसके फायदे क्या हैं, इसमें डेड एंड नहीं होते हैं, जिससे पानी दूषित होने की संभावना कम होती है। अब यहां पर डेड एंड नहीं है, अगर पानी इधर से जा रहा है तो इधर होकर इधर चला आएगा। आई बात समझ में, यानी पानी हमेशा इधर उधर घूमता रहेगा उसी में। क्लियर। प्रत्येक बिंदु पर लगभग दाब समान रहता है, अर्थात शीर्ष हानि कम होती है, क्योंकि चारों तरफ से पानी घूम फिर के जाएगा तो प्रेशर बराबर यहां पर बना रहता है। ठीक है, एक तरफ के वाल्व को बंद कर देने पर जल दूसरी दिशा में पहुंच, पहुंचाया जा सकता है। अगर एक तरफ बंद कर दिए तो दूसरी तरफ अपने आप पहुंच जाएगा, क्योंकि देख ही रहे हैं आप दोनों तरफ से वहां पर व्यवस्था है जाने का। ठीक है, डिसएडवांटेज क्या है इसका? वाल्व की संख्या इसमें अधिक होती है। तो आप देखिए, इसमें जगह जगह पर ढेर सारे वाल्व ही लगाने पड़ेंगे वाल्व, क्योंकि अगर कोई पाइपलाइन खराब हो गई तो इधर वाला बंद करो, उधर वाला बंद करो, तभी जाके पानी बंद होगा। तो इसलिए यहाँ पर वाल्वों की संख्या ज़्यादा लगती है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसका डिसएडवांटेज है। आगे अगर इसमें देखें, प्रत्येक बिंदु पर लगभग दाब समान रहता है। अच्छा, ये तो वाला, ये तो हो गया है ना, ये वाला तो अच्छा एडवांटेज हो गया, डिसएडवांटेज देख रहे थे, यानी कि वाल्वों की संख्या क्या होती है यहाँ पर अधिक होती है। आगे बात करेंगे यहाँ पर, इसका प्रारंभिक लागत अधिक होता है, यानी जब इनिशियल कास्ट जो आता है वो ज्यादा आता है, क्योंकि प्लांट एरिया में पूरा पाइपलाइन बिछाना पड़ेगा और सब में वाल्व वगैरह लगाना पड़ेगा, तो ये खर्चा ज्यादा आ जाता है इस पर। लंबी पाइपों की आवश्यकता पड़ती है जिससे ट्रांसपोर्टेशन में असुविधा होती है। अब कहेंगे सर लंबी पाइप की कहां आवश्यकता हो गई, जरा देखिए, अब जैसे ये मेन पाइपलाइन जाएगा तो इसमें भी लंबी पाइप लगेगी, इधर भी लंबी पाइप लगेगी, तो वहां पर ट्रांसपोर्टेशन खर्च ज्यादा आएगा, क्योंकि लंबी पाइपों को ले जाने के लिए खर्चा ज्यादा आता है, ठीक है। आगे बात करेंगे इसका डिजाइन वर्किंग कंडीशन, इसका डिजाइन जो है या वर्किंग कठिन होता है, तो ये काफी टिपिकल है डिजाइन करना इसको, क्योंकि जगह जगह पर देखना है कि कहां कहां पर हमें जो है वाल्व लगाने हैं। अनियमित प्रणाली के लिए यह विधि उपयुक्त नहीं है, यानी कि जहां पर अगर घर इस तरह सही तरीके से नहीं बसे, अनियमितता है, ठीक है, सही तरीके से घर नहीं बसे हैं, तो वहां पर यह सिस्टम नहीं अप्लाई हो सकता, ठीक है। तो इसलिए जो है इसके इतने डिसएडवांटेज हो जाते हैं। तो आगे देखेंगे हमारा नेक्स्ट सिस्टम क्या है, सर्कुलर या फिर रिंग सिस्टम। सर्कुलर या रिंग सिस्टम क्या है, ये सिस्टम हम लोग वहां पर अपनाते हैं। जरा देखिए, जैसे जहां पर रोडे वगैरह से मेन पाइप ऐसे जा रहा है इस तरह से, फिर ऐसे यहां पर घुमा के मेन पाइप चारों तरफ ले जाएंगे, बीच में शहर बसे हैं, बीच में क्या है, घर वगैरह है इस प्रकार से, तो यहां पर भी इस प्रकार से क्या करेंगे हम लोग पाइप लेआउट कर फैला देंगे तुरंत। इसका advantage disadvantage grid iron system की ही तरह है, जो हमारा ऊपर पढ़े हैं सेम उसी तरह इसमें भी क्या होगा रहता। इसमें भी पानी की जो व्यवस्थाएं हैं, जो पानी का प्रेशर है, इसमें बराबर क्या होगा रहेगा, क्योंकि चारों तरफ मेन पाइप गया है तो पानी हमेशा अंदर जाता रहेगा, और इसमें भी वाल वगैरह ढेर सारे लगाने पड़ते हैं, तो सब कुछ ग्रिड आयरन सिस्टम की ही तरह होता है। यह लेआउट फायर डिमांड के लिए अधिक उपयुक्त होता है। ये फायर डिमांड के लिए क्यों उपयोग है, क्योंकि यहाँ पर मेन पाइप चारों तरफ से ऐसे गई है, तो भाई इस पे फायर हाइड्रेंट लगाना आसान है, लगाएंगे तो क्या होगा, उपयोग भी खूब हो सकता है अच्छे से, ठीक है। तो ये वाला हर जगह नहीं देखने को मिलता है।
आगे बात करेंगे रेडियल सिस्टम। रेडियल सिस्टम क्या है? ये भी प्लांट सिटी के लिए ही होगा, बिना प्लांट वाले में नहीं हो पाएगा। आगे बात करेंगे ये रेडियल सिस्टम, ये भी रेडियल सिस्टम भी आपको प्लांट की तरह मिलेगा, ठीक है, जब प्लांट सिटी होंगे उसी में देखने को मिलेगा। इसमें क्या होता है कि इस तरह से एरिया अलग-अलग भागों में बटे होते हैं और प्रत्येक एरिया के लिए एक-एक स्टोरेज टैंक यहाँ पर बीच में लगाया जाता है। ऐसे जगह-जगह पर बीच में स्टोरेज टैंक लगाया जाएगा और यहीं से ढेर सारी डिस्ट्रीब्यूशन पाइप निकलेंगी और इस तरह से चारों तरफ पानी क्या करेंगी, ले जाएँगे, ठीक है। तो इस प्रणाली में पूरे एरिया को छोटे-छोटे भागों में बांट लेते हैं और प्रत्येक एरिया को स्वयं का स्टोरेज टैंक प्रदान करते हैं। तो अलग-अलग एरिया के लिए एक-एक स्टोरेज टैंक बना देंगे, ठीक है। इस प्रणाली में जल का वितरण बहुत तेजी से होता है और हेड लॉस बहुत कम होता है, क्योंकि क्या है, डायरेक्टली एरिया वाइज ऐसे क्या होगा, पानी चारों तरफ फैल जाएगा लेकर, और फिर ये तुरंत पानी पहुँचता भी है जल्दी जल्दी। जैसे अब यहाँ पर कोई व्यक्ति उसके घर में भी जाएगा, इसके घर में, सबके घर में पहुँच जाएगा एक साथ, ठीक है। पाइप में बंद सिरे नहीं होते जिससे जल दूषित नहीं होता। अब क्या होगा कि ये बंद नहीं रहते ना कहीं पर, तो इधर जाएगा, इधर आएगा, इधर आएगा, ऐसे घूमता रहेगा, तो इससे क्या होगा, पानी में पानी दूषित भी नहीं होगा। तो ये क्या है इसके, ये जो है इसके फायदे हैं, ठीक है। इसमें पानी हमेशा बरकरार रहता है। तो ये सिस्टम हम लोग वहाँ पर अपनाते हैं जहाँ पर पहले से सिटी प्लान किए जाते हैं। पहला वाला जो डेड एंड सिस्टम है वो हमारा जो है पहले से सिटी जो है प्लांट नहीं होता है, यानी कि वहाँ पर अनियमितता होती है, जिससे वो जो है हम लोग वहाँ पर यूज करते हैं। जो जो लोग आए बसते गए बसते गए, पाइप बढ़ाते गए बढ़ाते गए, पाइप बढ़ाते गए, ऐसी जगहों पर वहाँ सबसे ज्यादा डेड एंड ही यूज होता है, ठीक है। तो ये क्या है, लेआउट है, इसका जो है यूज करते हैं हम लोग। तो पार्ट ए आपका जो है कंप्लीट हो गया ना, हाँ पार्ट ए कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम लोग पार्ट बी वेस्ट वाटर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? Part B waste water. Part A पूरा खत्म होता है, यानी कि वाटर सप्लाई आपका कंप्लीट होता है, ठीक है। पानी कैसे सप्लाई की जाती है वो मैंने सारी चीजें बता दी। अब पार्ट बी में देखेंगे सीवेज आ गया ना, तो अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे सीवेज कितने प्रकार के होते हैं। समझ में आया? अब आ जाइए हम लोग सीवेज देखते हैं, सीवेज कितने प्रकार के पहले होते हैं। सीवेज के विभिन्न प्रकार का वर्णन करें, ये एग्जाम में खूब पूछता है, एक बार नहीं कई बार एग्जाम में पूछा है कि सीवेज कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। Part B waste water engineering में हम लोग आ गए हैं। आज ये क्लास जो हो रही है इसके अलावा एक क्लास और लेंगे तब जाके खत्म हो, क्योंकि लास्ट सब्जेक्ट है, इसको हम कितना भी कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं खत्म हो सकता। अब कितना जल्दी जल्दी करके भाग जाएँगे तो थोड़ी ना हो पाएगा। पढ़ा रहे हैं तो उसका कुछ नॉलेज लेकर ही जाइए आप लोग, ताकि पेपर में अच्छे से लिख कर आइए, धुआंधार एकदम धुआँ धुआँ कर दीजिए पेपर को। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 देखेंगे।
सीवेज के विभिन्न प्रकार का वर्णन करें। Describe the different type of sewage. चलिए सीवेज को जानने से पहले हम लोग कुछ चीजें जान लेते हैं, बेसिक चीजें हैं, ये आपको एग्जाम में भी पूछ सकते हैं और अदर जगहों पे भी काम आ सकते हैं। तो सीवेज को समझने से पहले कुछ चीजें जान लेते हैं, फिर सीवेज पर आते हैं, ठीक है, तब सीवेज के टाइप भी चर्चा करेंगे। चलिए तो एक एक करके पहले देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं, जैसे रिफ्यूज, अपशिष्ट सुने होंगे, अपशिष्ट क्या होता है, रिफ्यूज क्या होता है, जरा सोचिए। देखिए जो रिफ्यूज है ना, ये सभी स्रोतों से निकलता है। सभी स्रोत, स्रोत का मतलब हर जगह से जो हमारे वेस्टेज निकलते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्यूज, ठीक है। तो सभी स्रोतों से उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट के कुल मात्रा को हम लोग रिफ्यूज कहते हैं। ये तीनों रूपों में पाया जाता है, ठोस, द्रव, गैस। अब कहेंगे सर ये कैसे, जैसे जैसे हम लोग सांस ले रहे हैं और हम लोग सांस लेकर क्या छोड़ रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो क्या निकल रहा है, एक तरह का वेस्टेज ही निकल रहा है। तो किस फॉर्म में है, गैसियस फॉर्म में है। आप टॉयलेट में या फिर बाथरूम में जब पानी यूज कर रहे हैं तो जो पानी वेस्टेज निकाल रहे हैं, धुल रहे हैं कपड़ा वपड़ा, पानी क्या निकल रहा है, वेस्टेज, किस किस रूप में हो गया, द्रव के रूप में हो गया। आप बिस्किट खा रहे हैं, आप कुछ जो है नमकीन खा रहे हैं, उसका जो रैपर है, जो कागज का फाड़ कर फेंक रहे हैं, वो क्या है, वेस्टेज, ठोस के रूप में। आलू का छिलका ठोस है, वेस्टेज निकल रहा है। तो ये जो सभी रूपों में जो हमारे वेस्टेज निकलते हैं उनको ही हम लोग क्या कहते हैं, रिफ्यूज या फिर अपशिष्ट कहते हैं। ये जो तीनों रूपों में पाया जाता है, ये कार्बनिक एवं अकार्बनिक दोनों रूपों में पाए जाते हैं, ठीक है। कार्बनिक भी होते हैं, अकार्बनिक भी होते हैं, दोनों रूपों में आपको दिखेंगे, उनको हम लोग रिफ्यूज कहते हैं, अपशिष्ट कहते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं गार्बेज, कचरा, ठीक है, गार्बेज कचरा, ध्यान रखिएगा वो तीनों रूपों में पाया जाता है, क्या, रिफ्यूज, अपशिष्ट। गार्बेज या कचरा की बात करते हैं, आखिर गार्बेज किसको कहते हैं? यह मुख्यतः कार्बनिक प्रकृति के होते हैं। कैसे होते हैं? कार्बनिक ऑर्गेनिक टाइप के होंगे, कार्बनिक टाइप के होंगे। ये ऐसे सूखे अपशिष्ट होते हैं जो बाजारों से उत्पन्न होते हैं। बाजार यानी मार्केट में आपको देखने को मिलेंगे। जैसे घास हुए, पत्तियां हुई, सब्जी के छिलके हुए। भाई मार्केट में जब मंडी लगती है तो वहां पर ढेर सारे क्या हैं, छिलके वगैरह लोग ऐसे फेंकते रहते हैं, प्याज का छिलका और सब्जी का टुकड़ा, ऐसे बहुत सारे दिखेंगे। तो उसको हम लोग गार्बेज या कचरा बोलते हैं। ऑर्गेनिक होते हैं, बाद में सड़ जाते हैं ये, ठीक है, दुर्गंध भी फैलाते हैं, क्लियर। और ये सूखे अपशिष्ट हैं, पहले सूखे रहते हैं, फिर धीरे धीरे वो सड़ने लगते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, गार्बेज बोलते हैं। रबिश, ये रबिश क्या होता है इसको जरा समझिए। ये ऐसे अपशिष्ट होते हैं जो अकार्बनिक प्रकृति के होते हैं, जिन्हें जलाया, जिन, जि, जिन्हें क्या होता है, जलाया जा सकता है। जैसे पेपर, वुड, ये सब क्या है, अकार्बनिक प्रकृति के हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि यहां पर जो है ये अपशिष्ट अकार्बनिक है, ये कार्बनिक है, ठीक है। इन सब चीजों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
आगे बात करते हैं, इसको बोलते हैं रबिश। अब आ जाइए सीवेज पर। मेन मुख्य बातें हमारी सीवेज की थी, लेकिन वो इसलिए बताए हैं ताकि आपको जो है थोड़ा सा जानकारी रहे कि हाँ सीवेज पढ़ रहे हैं, वेस्ट वाटर पढ़ रहे हैं, तो चीजों को समझिए। आगे बात करते हैं हम लोग सीवेज। सीवेज क्या होता है इसको जरा समझिए। देखिए सीवेज जो है ये आवासीय भवनों से, उद्योगों से, वर्षा का पानी जो होता है, वर्षा के जल, इन सब के द्वारा जो हमारा लिक्विड वेस्ट हमें प्राप्त होता है जिससे दुर्गंध आती है, उसे हम लोग सीवेज कहते हैं। ठीक है, कहां कहां से मिला? जो आवासीय भवन है, आवासीय भवनों से कहां से वेस्टेज वाटर निकलेगा, लिक्विड वेस्ट कैसे निकलेगा? जैसे किचन का पानी है, किचन जब आप बर्तन धुलेंगे तो वहां का वेस्टेज वाटर निकलेगा, वॉशरूम बाथरूम जब नहाएंगे तो वहां से निकलेगा, शौचालय रूम से जब आप यूज करेंगे तो वहां से वेस्टेज लिक्विड वेस्ट निकलता है, वो भी हमारा क्या होगा, जो है सीवेज कहा जाएगा। ठीक है, तो ये सब आपके आवासीय भवनों से निकल रहे हैं। उद्योगों से यानी इंडस्ट्री से जो निकलते हैं, जैसे अब चमड़े की फैक्ट्री है तो चमड़ा धुला जाएगा तो वहां से वेस्टेज वाटर निकलेगा, तो वो भी क्या है, सीवेज में ही आ जाएगा। अब वर्षा का जल जब बारिश होता है तो बारिश होने के बाद भी क्या होता है, जो पानी बहता रहता है वो भी क्या है, वेस्टेज है। ठीक है, वेस्टेज वाटर है। तो ये जितने लिक्विड वेस्ट हैं इन सबको ही हम लोग क्या कहते हैं, सीवेज कहते हैं। ठीक है, सीवेज को हम, सीवेज में जो है 99.9% क्या होता है, लिक्विड होता है, और 0.1% इसमें सॉलिड पाया जाता है। कहेंगे सर ये कैसे? देखिए जो 100% आपका जो क्या होता है, सीवेज बहता रहता है नाले में, आप लोग देखते होंगे पूरा गटर में बहता रहता है, उसको जब आप लीजिए उसमें चेक करेंगे ना तो 90.9% लिक्विड उसमें मिलेगा और कुछ बालू के कण या फिर सिल्ट ऐसे मिलेंगे, 0.1% क्या होगा, सॉलिड उसमें मिलेगा। ठीक है, अब ये सीवेज में लिक्विड और टोटल सॉलिड, लिक्विड कितना 99.9%, टोटल सॉलिड कितना 0.1%। ठीक है, टोटल सॉलिड में ही आपके जो है इनऑर्गेनिक सॉलिड क्या है 55% है, ऑर्गेनिक सॉलिड क्या है 45% है। ठीक है, जैसे अब कहेंगे सर ऑर्गेनिक सॉलिड कहां से आ गया इसमें, सिल्ट तो फिलहाल मान सकते हैं सर ये आ सकता है। ऑर्गेनिक सॉलिड जैसे आपका, जैसे किचन में ही चावल वगैरह गिर गया, कुछ सब्जी का टुकड़ा गिर गया, अब वो चला गया नाले में, या कोई रास्ते में जा रहा है खाते हुए केला का छिलका फेंक दिया तो वो भी नाले में बहता जा रहा है, तो वो क्या हो गया, ऑर्गेनिक सॉलिड हो गया। ठीक है, इनऑर्गेनिक सॉलिड क्या हो गया, बाथरूम वगैरह में कीचड़ है, मिट्टी लगा है, उसी में बहता जा रहा है, तो वो भी चला गया। तो ये सब 50%, यानी कि ये 50%, 45%, इस 0.1% का 40, 50, 55% और 45% है, बाकी तो लिक्विड है। ठीक है, तो ये क्या है, सीवेज में लिक्विड और सॉलिड का ये कंटेंट है।
तो आगे बात करते हैं अब सीवेज के प्रकार। अच्छा, इसमें मैं लिखना भूल गया, यहां पर आप लोग जो ये तीन प्रकार यहां पर है ना, इसमें मैं लिखना भूल गया, यहां पर आप लोग लिख लीजिए type of sewage, type of sewage, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है, मेरे ध्यान से निकल गया, नहीं तो मैं टाइप कर देता, ठीक है। टाइप ऑफ सीवेज यहां पर लिख लीजिए, टाइप ऑफ सीवेज, ठीक है, यहां पर लिख लीजिए type of sewage, type of sewage, ठीक है, टाइप ऑफ सीवेज, ठीक है। अदर सब्जेक्ट की क्लास परसों से शुरू होगी, टाइप सॉइल शुरू होगा। टाइप ऑफ सीवेज, इसमें हमारे तीन तरह के क्या है सीवेज हैं। पहला है डोमेस्टिक सीवेज, दूसरा है इंडस्ट्रियल सीवेज, तीसरा है रेनफॉल सीवेज। रेनफॉल सीवेज को हम लोग स्टॉर्म सीवेज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टॉर्म सीवेज भी कहते हैं। तीन तरह के सीवेज हैं, एक और इसमें होता है, वो अभी आगे हम आपको बताएंगे वो किस तरह का सीवेज है। इन्हीं सीवेज को मिलाकर एक सीवेज और बनता है, ठीक है। तो टोटल यहां पर मेन जो है हमारी वो डोमेस्टिक सीवेज, इंडस्ट्रियल सीवेज और रेन रेनफॉल सीवेज या फिर स्टॉर्म सीवेज भी कहेंगे। डोमेस्टिक सीवेज यानी जो हमारे आवासीय भवनों से या घरों से जो लिक्विड वेस्ट निकलता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, डोमेस्टिक सीवेज। इंडस्ट्रियल सीवेज जो औद्योगिक क्षेत्रों से जो हमारे क्या होते हैं सीव लिक्विड वेस्ट निकलते हैं उनको इंडस्ट्रियल सीवेज कहते हैं। रेनफॉल सीवेज या स्टॉर्म सीवेज क्या होता है, जो बरसात का पानी क्या होता है लिक्विड वेस्ट बहने लगता है उसको हम लोग रेनफॉल सीवेज कहते हैं। तो ये तीन टाइप के हमारे क्या है सीवेज हैं। जब सीवेज के प्रकार पूछेगा तो ये तीनों टाइप को वहां पर आपको लिखना होगा। डोमेस्टिक सीवेज आवासीय भवनों घरों से उत्पन्न लिक्विड वेस्ट जैसे वॉशिंग, बाथिंग, कुकिंग इत्यादि डोमेस्टिक सीवेज के अंतर्गत पाए जाते हैं। घरों से आपके जो निकलेंगे जितने लिक्विड वेस्ट वो सब क्या होंगे, डोमेस्टिक सीवेज कहे जाएंगे। इंडस्ट्रियल सीवेज उद्योग के द्वारा मैन्युफैक्चरिंग करने में जो लिक्विड वेस्ट प्राप्त होता है उसे इंडस्ट्रियल सीवेज कहते हैं। जैसे चमड़े की फैक्ट्री से क्या होता है भाई, जब चमड़ा धुला जाता है, रेक्सीन बनाया जाएगा, चमड़ा बना क्लीन एकदम क्लीनिंग किया जाता है तो वहां से लिक्विड वेस्ट निकलता है, वो सब क्या है, इंडस्ट्रियल सीवेज कहा जाएगा। स्टार्म या रेनफॉल या फिर ड्रेनेज सीवेज जो है, ऐसे लिक्विड वेस्ट जो वर्षा के जल द्वारा जब बारिश होती है तो पानी क्या होता है छतों से निकलकर नालियों में बहेगा, वो भी क्या है, लिक्विड वेस्ट है, ठीक है। तो इसको हम लोग स्टार्म या फिर ड्रेनेज सीवेज कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टार्म या फिर उसको ड्रेनेज सीवेज कहते हैं, ठीक है। हाँ जी गौतम, पार्ट ए में 26 क्वेश्चन है, बाकी पार्ट बी में है। चलिए आगे बात करते हैं। चौथा, ये एक यहां पर नया आ गया, मेन तो खैर तीन थे, ये जो चौथा सैनिटरी सीवेज था, स्वच्छता वाहित जो मल है, ये एक अलग मल है, ठीक है, अलग यहां पर जो बताया जा रहा है वाहित मल। सीवेज को हिंदी में वाहित मल बोलते हैं, आपको बताना भूल गए, सीवेज को हिंदी में वाहित मल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वाहित मल बोलते हैं। जो घरों से लिक्विड वेस्ट निकलते हैं उनको सीवेज कहते हैं, सीवेज को हिंदी में वाहित मल कहते हैं। सैनिटरी सीवेज क्या है इसको समझना है थोड़ा सा। देखिए, जो हमारा डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज है, अगर इन दोनों सीवेज को हम लोग एक ही नाली में बहते हुए मिला दें तो उसको बोलेंगे सैनिटरी सीवेज। सैनिटरी सीवेज मतलब समझ गए, जो डोमेस्टिक सीवेज है घरों से निकलेंगे, जो इंडस्ट्री से निकलेंगे औद्योगिक क्षेत्रों से, अगर इन दोनों सीवेज को मिला देंगे आप तो क्या कहे जाएंगे? सैनिटरी सीवेज कहे जाएंगे। Domestic sewage plus industrial sewage equal to sanitary sewage. आई बात समझ में? आइए एक नई चीज सीखते हैं यहां पर। तो ये क्वेश्चन खत्म हो गया, सीवेज के प्रकार खत्म, सीवेज क्या है, सीवेज के प्रकार क्या है, खत्म हो गया क्वेश्चन समाप्त। एक अलग चीजें आपको बता देते हैं नया कि सलेज, एक है S U S U double L A G E, sullage. आखिर सलेज क्या होता है, सुने भी होंगे आप लोग, ठीक है। सलेज क्या है, ठीक है, जरा समझिए इसको जरा, ठीक है, आखिर सलेज क्या है। देखिए, आवासीय भवनों के द्वारा प्राप्त liquid waste except toilet waste को हम लोग सलेज कहते हैं। क्या कहते हैं? सलेज कहते हैं। टॉयलेट वेस्ट को अगर हम लोग निकाल लें उसमें से तो क्या कहेंगे? सलेज कहेंगे। जरा ध्यान समझिएगा, आखिर डोमेस्टिक वेस्ट किसको कहते हैं आप लोग? डोमेस्टिक वेस्ट किसको कहते हैं? जो आपके जो है घरों में कहां से कहां से निकलता है, जरा सोचिए। डोमेस्टिक वेस्ट कहां कहां से निकलता है? आपके किचन से निकलेगा। कहां से निकलेगा? किचन से निकलेगा। और कहां से निकलेगा? बाथरूम से निकलेगा, बाथरूम में जो नहाते हैं, ठीक है। और कहां से निकलेगा? डब्ल्यूसी, जो शौचालय होता है, यहां से भी हमारा जो है शौचालय, यहां से भी हमारा क्या होता है, लिक्विड वेस्ट निकलता है, ठीक है। आई बात समझ में? तो ये सब जो लिक्विड वेस्ट निकलते हैं ये सब क्या कहे जाएंगे? डोमेस्टिक वेस्ट कहे जाएंगे या डोमेस्टिक सीवेज कहे जाएंगे, ठीक है। क्या कहे जाएंगे? डोमेस्टिक सीवेज कहे जाएंगे, ठीक है। आई बात समझ में? अब जरा सोचिए कि इसमें से दूषित पानी कौन सा है, बताइए। इसमें से दूषित पानी कौन सा है, बताइए। इसमें से दूषित पानी कौन सा है? देखिए, जो दूषित वाला होता है वो शौचालय से निकलता है। ये कैसा पानी है? दूषित पानी है या दूषित पानी यहाँ पर निकलता है ना। बाकी ये दोनों पानी कैसे निकलते हैं? ये दोनों पानी गंदा पानी निकलते हैं। कैसा पानी? गंदा पानी निकलते हैं, गंदा पानी। लेकिन ध्यान रहे कोई बाथरूम में टॉयलेट ना करे, ठीक है, तभी गंदा पानी कहलाएगा। और अगर टॉयलेट कर दिया ना तो फिर दूषित हो जाएगा। अब समझ गए होंगे आप लोग। दूषित पानी का मतलब है जिसमें पैथोजेनिक बैक्टीरिया विद्यमान है। गंदा पानी जिसमें पैथोजेनिक बैक्टीरिया नहीं विद्यमान होते उनको गंदा पानी कहते हैं, ठीक है। तो किचन और बाथरूम से क्या होते हैं? गंदा पानी निकलते हैं, शौचालय से दूषित पानी निकलता है। अगर इसी डोमेस्टिक सीवेज में क्या हो, अगर डोमेस्टिक सीवेज में क्या हो कि ये डब्ल्यूसी वाला पानी अगर इसमें ना जाए, बाकी जो किचन और बाथरूम से जो पानी निकलेगा उसको हम लोग सलेज कहते हैं। क्या कहते हैं? सलेज कहते हैं। तो यही चीजें यहां पर बताया जा रहा है ना कि domestic sewage minus toilet waste equal to sludge, ठीक है। यानी कि इस डोमेस्टिक सीवेज में अगर शौचालय का पानी न जाए, केवल सिर्फ किचन बाथरूम का पानी जाए, तो इसको हम लोग सलेज कहते हैं। यानी कि इसमें क्या, कैसा पानी जाएगा? इसमें सलेज में हमारा किचन वाला पानी है, किचन और बाथरूम का बस, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहेंगे? सलेज। टॉयलेट वेस्ट इसमें नहीं जाएगा, ठीक है, इसमें नहीं जाएगा। डोमेस्टिक सीवेज किसको कहेंगे? किचन, बाथरूम, डब्ल्यूसी सब इसमें जाएगा। और सलेज में सिर्फ किचन बाथरूम का, शौचालय का नहीं जाएगा। दूषित पानी इसमें नहीं रहता, सिर्फ इसमें गंदा पानी रहता है। सलेज को आप दोबारा यूज भी कर सकते हैं, ठीक है, ट्रीटमेंट करके, इसी का ट्रीटमेंट करके यूज कर सकते हैं, लेकिन इसको दोबारा नहीं यूज कर सकते क्योंकि दूषित है, तो जब तक उसको डिसइंफेक्शन नहीं करेंगे सही तरीके से तब तक नहीं यूज कर सकते, ठीक है। चलिए, तो ये चीजें आप आज नई चीजें सीख गए होंगे। आगे बात करते हैं हम लोग, सीवर कितने प्रकार के होते हैं वर्णन करें। ये भी क्वेश्चन पूछा है बहुत बार। क्वेश्चन नंबर 28, सीवर कितने प्रकार के होते हैं वर्णन करें। आखिर सीवर हमारा कैसे बनता है, बस सोचिए क्यों सीवर हम लोग बनाएंगे। जो हमारा सीवेज होता है, लिक्विड वेस्ट जो सीवेज होता है, इस सीवेज को अगर हमें ले जाना हो कहीं पर, कन्वेंस करना हो, ट्रांसपोर्टेशन करना हो, तो उसके लिए हमें सीवर पाइपलाइन बिछाना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे पाइपलाइन जो कि क्या करें, पाइप या पासेस जो सीवेज का ट्रांसपोर्ट या परिवहन करे उसे हम लोग सीवर कहते हैं। तो कोई पूछे सीवर किसको कहते, क्या कहेंगे कि ये ऐसी पाइपलाइन जो कि सीवेज का क्या करे, ट्रांसपोर्ट करे, यानी कि सीवेज को हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट या परिवहन करें, उसको ही हम लोग क्या कहते हैं, सीवर कहते हैं। सीवर क्या करता है, सीवेज का ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कन्वेंस करता है, सीवर को, सीवेज को ले जाता है, उसी को हम लोग सीवेज कहते हैं, वो सीवर कहते हैं, ठीक है। आगे बात करेंगे हम लोग, यहां पर देखिए, अब जो हमारा सीवर घरों, सीवेज जो घरों से निकलता है, उस सीवेज को क्या करते हैं, सीवर की मदद से लेके जाते हैं। तो क्वेश्चन पूछा है क्या, टाइप ऑफ सीवर, यानी सीवर के प्रकार बताइए। तो टाइप ऑफ सीवर में अब यहीं से पूरी ये लेआउट से समझ जाइए कितने प्रकार के सीवर होते हैं। ठीक है, देखिए ये आपका क्या है, हाउस है, घर है, और इसी घरों से क्या होगा, सीवेज निकलेगा। अब जो सीवेज निकलेगा उस सीवेज को हमें ले जाना पड़ेगा बाहर डिस्पोज करने के लिए, यानी निपटान करने के लिए ना। तो उसको निपटान करने के लिए हम लोग जाकर नदी वगैरह में कहीं पर मिलाएंगे या फिर गड्ढा खोदकर उसमें क्या करेंगे, उसको गड्ढे के अंदर दबा देंगे। तो उसके लिए हमें फिर सीवर क्या करना पड़ेगा, सीवेज को ले जाना पड़ेगा। जब सीवेज को ले जाएंगे तो उसके लिए क्या करेंगे, पाइपलाइन बिछाएंगे। उसी पाइपलाइन को ही हम लोग क्या कहते हैं, सीवर कहते हैं। और सीवर में कई टाइप हैं। जब घरों से सीवेज निकलता है, जब घरों से सीवेज निकलता है, अब वो जिस पाइप के थ्रू क्या करेगा, घर से निकलेगा, उसको हम लोग बोलते हैं लेटरल सीवर। ठीक है, तो जब कोई भी सीवर लाइन हमारे घर से होकर ब्रांच लाइन तक जाता है तो उसको हम लोग बोलते हैं लेटरल सीवर। ठीक है, अब लेटरल सीवर से क्या होता है, हमारा जो है ये मेन सीवर लाइन तक कौन ले जाएगा, ब्रांच सीवर लाइन ले जाता है। कौन ले जाता है, ब्रांच सीवर लाइन। ठीक है, तो ब्रांच सीवर लाइन क्या करेगा, लेटरल सीवर से सीवेज को लेके जाएगा, ठीक है, मेन सीवर तक। अब जब सब मेन सीवर में आ जाएगा तो मेन सीवर के बाद फिर आगे जाते समय आउटफॉल सीवर मिलेगा। आउटफॉल सीवर क्या होता है, ये ऐसा सीवर होता है जैसे कि ट्रीटमेंट प्लांट जो आगे बना है ना, बिना ट्रीटमेंट करके सी, सीवेज का जब तक ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तब तक हम डिस्पोज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसमें इतना ज्यादा दूषित होगा ना, अगर नदी में मिलाएंगे तो पूरा नदी का पानी क्या हो जाएगा, दूषित हो जाएगा। तो गवर्नमेंट बोलता है कि भैया नदी में सीवेज मिलाने से पहले उसका ट्रीटमेंट कर दीजिए, इतना तो उपचारित कर दीजिए कि हमारी नदी क्या हो, दूषित ना हो। तो इसलिए इसका ट्रीटमेंट किया जाता है, बड़े बड़े प्लांट लगाए जाते हैं, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। उसमें बहुत सारे प्रोसेस हैं, उस प्रोसेस के थ्रू पानी को क्या करते हैं, सीवेज को ट्रीटमेंट करते हैं। वो आएगा भी, हम कल उस पर चर्चा कर लेंगे, फिर कल ये चैप्टर खत्म हो जाएगा पूरा सब्जेक्ट। ठीक है, तो ट्रीटमेंट प्लांट में हम लोग क्या करते हैं, उस सीवेज को ले जाते हैं। अब इस ट्रीटमेंट प्लांट में क्या होगा, एक रेशियो के हिसाब से क्या होगा, सीवेज जाता रहेगा। लेकिन अगर बाय the way बहुत ज्यादा सीवेज क्या हुआ, अचानक बारिश हो गया या अचानक बहुत ही ज्यादा क्या हुआ, सीवेज आने लगा मेन सीवर में, तो अब पूरा ट्रीटमेंट तो हो नहीं पाएगा, तो उसके लिए उसको रोकना पड़ेगा ना, ताकि एक रेशियो में क्या हो, सीवेज जाता रहे। तो वहां पर आउटफॉल सीवर को बड़ा सा क्या करते हैं, स्टोरेज टाइप का बनाते हैं। सारा सीवर वहीं आकर क्या होगा, इकट्ठा होता है, उसको बोलते हैं आउटफॉल सीवर। और फिर आगे क्या होगा, ट्रीटमेंट प्लांट पे जाएगा। जब ट्रीटमेंट हो जाता है उसके बाद फिर क्या होगा, चाहे नदी के माध्यम से नदी में डालेंगे, चाहे कहीं पर जो है खुदाई करके गड्ढे में तोप देंगे, तब वहां पर जाके क्या होता है, डिस्पोज होता है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, जो है सीवर लाइन जो है बिछाते हैं।
ठीक है, तो कितने टाइप की हमारे सीवर लाइन हो गए? एक हमारा lateral sewer, branch sewer, main sewer, outfall sewer. तो यहाँ पर इतने टाइप के हमारे क्या हुए, सीवर हो गए। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। हाँ, फुल रिवीजन क्लास होगा, परेशान मत होइए। जैसे ये पूरा कंप्लीट कर रहा हूं इसी तरह से पहले मैं सॉइल में ना सोच रहा हूं पूरा पूरा थ्योरी करवा दूं, उसके बाद फिर न्यूमेरिकल की क्लास ले लूं कि किस किस चैप्टर से न्यूमेरिकल सिर्फ आते हैं, तो न्यूमेरिकल का सारा रिवीजन करवा दूं आपको, सारा न्यूमेरिकल यहां पर करवा दूं और आप लोग न्यूमेरिकल भी हमें भेज दीजिएगा। ठीक है, तो जब ये खत्म हो जाएगा तो ऐसे शुरू करेंगे, पहले पूरा थ्योरी, फिर न्यूमेरिकल, फिर सर्वे का पूरा थ्योरी, जो उससे न्यूमेरिकल आ सकता है फिर न्यूमेरिकल। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं हम लोग, आगे बात करते हैं यहां पर। अब एक एक करके इसको देख लेते हैं। ठीक है, अच्छा एक और है, एक यहां पर और है, जैसे आपके घरों में ही ना एक सीवर लाइन रहती है। कहेंगे सर ये कैसे घरों में रहता है? देखिए अभी क्या है कि आपके घर में जैसे किचन का किचन तो घर में किसी एक किनारे में होगा, ठीक है, बाथरूम कहीं पर एक किनारे में होगा, तो इन सब का पानी एक ही जगह पर इकट्ठा करेंगे ना तब तो बाहर निकालेंगे। तो घरों में भी एक पाइपलाइन ऐसे घूमी रहती है, उसको हम लोग बोलते हैं डोमेस्टिक या फिर हाउस सीवर। क्या बोलते हैं? डोमेस्टिक या फिर हाउस सीवर। तो एक और सीवर लाइन होती है डोमेस्टिक या हाउस सीवर। तो कितने हो गए? Domestic, lateral, branch, main, outfall. तो इतने टाइप के हमारे सीवर हो गए। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग, आगे बात करेंगे हम। देखिए जरा डोमेस्टिक या हाउस सीवर क्या है, डोमेस्टिक या हाउस सीवर क्या है, इस पर थोड़ा बात करते हैं। इसे घरेलू नाली भी कहते हैं। घरेलू नाली क्यों कहते हैं? क्योंकि ये भवन में डाले गए पाइप जिसके द्वारा वाहित मल या सीवेज इकट्ठे किए जाते हैं उन्हें घरेलू नाली कहते हैं। ये किचन से पानी निकलेगा, जो जो बाथरूम से निकलेगा, जो शौचालय से निकलेगा, तो इसमें क्या होगी, पाइपलाइन डली होगी। सबका जो सीवेज है या वाहित मल है वो एक जगह जाके इकट्ठा होगा, तो जो उसके अंदर पाइपलाइन घरों के अंदर डली होगी उसको हम लोग डोमेस्टिक या हाउस सीवर कहते हैं। ठीक है, सामान्यतः इनका व्यास 10 सेंटीमीटर दिया जाता है, 10 सेंटीमीटर का पाइप हम लोग इसमें प्रोवाइड करते हैं। लेटरल सीवर, लेटरल सीवर क्या होता है? प्रत्येक घरों का सीवेज क्या होता है, जिस पाइप के द्वारा स्थानांतरित किया जाता है उसे लेटरल सीवर कहते हैं। ये हर एक घरों का जो सीवेज है वो क्या करता है, इसी के माध्यम से बाहर निकलता है और ब्रांच सीवर लाइन तक क्या करता है, जाता है। ठीक है, यह सीवर घरों के सीवेज को ब्रांच सीवर तक ले जाते हैं। ठीक है, अब आगे बात करेंगे ब्रांच सीवर। ब्रांच सीवर कैसा होगा? तो ये सीवर क्या करते हैं कि लेटरल सीवर के सीवेज को स्थानांतरित कर देते हैं मेन सीवर लाइन में। देखा है थे अभी आपको कि लेटरल सीवर को क्या किए, जो लेटरल सीवेज है, लेटरल सीवर में जो सीवेज है उसको क्या करते हैं, स्थानांतरित कर देते हैं मेन सीवर में। ठीक है, तो मेन सीवर या ट्रंक सीवर उसको बोलेंगे, ट्रंक सीवर भी बोलते हैं, ध्यान समझ लीजिए, मेन या ट्रंक सीवर भी बोला जाता है। मेन या ट्रंक सीवर क्या है, ये इस प्रकार का सीवर कई शाखाओं के, यानी कई ब्रांच जो हमारी पाइपलाइन होती है, ब्रांच सीवर जो होता है, उन सभी का सीवेज क्या करता है, स्थानांतरित करता है। यानी कि सब बोलेगा ठीक है आप सभी लोग हमारे में ही क्या करिए, अपना सीवर जो सीवेज जो है लाकर डाल दीजिए। तो सीवेज को बाहर सड़क, शहर की बाउंड्री या बाहर तक ले जाता है। कौन बाहर तक ले जाएगा, मेन या ट्रंक सीवर लाइन जो सीवेज होता है ब्रांच सीवर सबका ले लेगा और फिर शहर से बाहर लेकर जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं यहां पर जो है आउटफॉल सीवर क्या है। आउटफॉल सीवर जो है यह शहर के किनारे पर प्रदान किया जाता है। मेन या ट्रंक सीवर के द्वारा प्राप्त सीवेज को ट्रीटमेंट प्लांट और निपटान बिंदु तक ले जाते हैं। तो ये क्या करता है, ये आउटफॉल सीवर सभी मेन सीवर जितने आएंगे अलग अलग एरिया से, उन सभी को क्या करेगा, अपने पास इकट्ठा करेगा सीवेज को और फिर ट्रीटमेंट प्लांट तक भेजता है। ठीक है, रिलीफ सीवर या ओवरफॉल सीवर एक और बना होता है। कभी कभी क्या होता है, अचानक बरसात तेजी के साथ होने लगता है। जब बरसात तेजी होता है ना, तो इसके लिए एक सीवर लाइन और बिछाई जाती है, उसको बोलते हैं ओवरफ्लो सीवर, कि अचानक पानी ओवरफ्लो ना होने लगे सीवर लाइन में, उसके लिए अलग से एक सीवर लाइन बिछा दी जाती है। ठीक है, उसको बोलते हैं ओवरफ्लो सीवर, रिलीफ सीवर। तो वहीं बगल में ही इसको बिछाते हैं। सीवर का न्यूनतम व्यास 15 सेंटीमीटर तथा अधिकतम व्यास 3 मीटर तक प्रयोग किए जाते हैं, 300 सेंटीमीटर तक या 3 मीटर तक प्रयोग किए जाएंगे। ठीक है, देखते हैं एक आदमी भी घूमता रहता है गटर में, ठीक है, मुंबई वगैरह में जो गटर नाला है पूरा। ठीक है, तो ये सब क्या है हमारे, ये सब सीवर हैं। तो सीवर बहुत सारे देख लिए आप लोगों ने, तो टाइप ऑफ सीवर भी एग्जाम में आपका पूछता है। आगे बात करेंगे हम लोग सीवरेज प्रणाली कितने प्रकार की होती है, संक्षेप में वर्णन कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 समझ में आ रहा है कि नहीं बताइए, समझ में आ रहा है कि नहीं बताइए। एक आध बार यस, जब यस बोला करें तो अगर यस नो लिखना हो तो अगर ऐसे ही लिख दोगे ना तब पर भी हम समझ जाएंगे हाँ समझ में आ रहा है। नो लिखना है तो एन ही लिख दोगे तब पर भी हम समझ जाएंगे कि हाँ समझ में आ रहा है, या रिवीजन आपका हो रहा है। रिवीजन हो रहा है कि नहीं, रजाई में बैठे रहिए और कलम और कॉपी लेकर बस फटाफट फटाफट अंडरलाइन करते रहिए, समझते रहिए चीजों को। जो एक्स्ट्रा आपको लगे वहीं पर ऐसे लिख दीजिए थोड़ा सा। ठीक है, थ्योरी है, पूरा थ्योरी है। ठीक है, देखिए कभी भी ये एक दो घंटे में नहीं खत्म हो सकता है, इतना समझ लीजिए। सोचिए wwe एक सौ बीस तीस घंटा लोग पढ़ते हैं तब जाके पूरा होगा, समझ रहे हैं। हम तो यहां पर आपको फिलहाल आठ दस घंटे में खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं एक घंटे में कभी नहीं खत्म हो पाएगा, दो घंटे में, दो घंटे में तो एक ठो लेक्चर उसका खत्म होगा बस। चलिए आगे बात करते हैं, ठीक है। तो क्लास को शेयर कर दीजिए, फिर इसी बात पे लाइक भी कर दिया करिए, ठोको लाइक जल्दी से। सीवरेज प्रणाली कितने प्रकार की होती है, संक्षेप में वर्णन करिए। सीवरेज प्रणाली आपसे पूछ रहा है, ठीक है, सिस्टम। सीवरेज की संयुक्त प्रणाली के गुणों एवं दोषों को समझाइए। तो क्वेश्चन आज देखिए, ये दो तरह के क्वेश्चन पूछा है। एक क्वेश्चन पूछा कि सीवेज, सीवरेज प्रणाली कितने प्रकार की होती है, संक्षेप में बताइए। अब प्रणाली, प्रणाली में हम जाएंगे तो यहां पर हमारे क्या है, तीन टाइप की हमारे प्रणाली है। देखिए separate system, combined system, partial separate system. अब तीनों में हमको तीनों बताना पड़ेगा अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा। अगर सिर्फ ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया, दूसरा वाला जैसे क्वेश्चन पूछा है कि सीवरेज की संयुक्त प्रणाली के गुणों एवं दोषों को समझाइए, ये 2022 में 21 में ऐसे करके अलग अलग पूछा है। तो अगर किसी पर्टिकुलर एक का पूछेगा तो पर्टिकुलर एक का देना, अगर सबका पूछेगा तो सबका दे देना उत्तर, ठीक है। तो हम सबका पढ़ा दे रहे हैं इसमें, तो इसमें मेरिट डिमेरिट भी पूछेगा। अगर सबका पूछेगा ना तो मेरिट डिमेरिट नहीं लिखने की जरूरत है, बस बता दीजिए क्या कैसा सीवर होता है, ठीक है, प्रणाली क्या है, सिस्टम क्या है। आइए आगे देखते हैं इसमें, ठीक है। अब यहां पर जरा देखिए, सीवरेज सिस्टम में यह एक ऐसी प्रक्रिया जिसके अंतर्गत सीवेज का संग्रह, स्थानांतरण, ट्रांसपोर्टेशन या फिर डिस्पोजल आदि प्रक्रिया किया जाता है। तो सीवरेज सिस्टम क्या होता है? ये ऐसी प्रक्रिया है या ये ऐसा सिस्टम है जिसके अंतर्गत सीवेज को संग्रहण, संग्रहण मतलब कलेक्ट करना, सीवेज को कलेक्ट किया जाता है और क्या किया जाएगा, स्थानांतरण यानी ट्रांसपोर्टेशन सीवेज का किया जाएगा और उसके बाद फिर डिस्पोज कर दिया जाएगा। तीन चीजें की जा रही हैं, सीवेज का कलेक्शन किया जा रहा है, सीवेज का ट्रांसपोर्टेशन या स्थानांतरण किया जा रहा है और फिर सीवेज को डिस्पोज किया जा रहा है। ये तीनों प्रक्रिया जिसके अंतर्गत हम लोग करते हैं उसको सीवरेज सिस्टम कहते हैं, ठीक है। सीवरेज सिस्टम के अंतर्गत तीन चीजें करते हैं, यानी कि हम लोग कलेक्शन, ट्रांसपोर्टेशन, डिस्पोजल, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहां पर तीन प्रकार की ये प्रक्रियाएं होती हैं अलग-अलग। पहला है सेपरेट सिस्टम। आप कहेंगे सर सेपरेट सिस्टम कहां पर हम अपनाते हैं? Combined system, partial separate system, ठीक है। अब यहां पर तीनों एक एक करके थोड़ा समझ लीजिए कि ये तीनों आखिर हैं क्या, फिर इनके गुण दोष के बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं एक एक करके। चलिए, तो पहला यहां पर देखिए सेपरेट सिस्टम। सेपरेट सिस्टम मतलब अलग अलग। अब कहेंगे सर ये अलग अलग क्या चीज? देखिए अलग अलग का मतलब यहाँ पर है कि जैसे एक तो हमारे घरों से क्या होगा, सीवेज निकलेगा ना, घर से सीवेज निकलेगा आपके आवासीय भवनों से। उसके बाद बारिश होगी तो बारिश का पानी भी जो बहेगा वो भी सीवेज है। तो सेपरेट सिस्टम में क्या होता है कि इस प्रणाली में अंतर्गत सैनिटरी सीवेज और स्टार्म वाटर दोनों अलग अलग पाइपों के द्वारा ट्रीटमेंट प्लांट तक ले जाते हैं। अब चीजों को ध्यान समझिए, मैं सीवेज के प्रकार बताया था, वहां पर मैं तीन तरह के सीवेज बताया था। पहला मैं बताया था आवासीय सॉरी डोमेस्टिक सीवेज, दूसरा बताया था इंडस्ट्रियल सीवेज, तीसरा वहां पर मैं बताया था, तीसरा क्या बताया था, तीसरा बताया था आपका जो है स्टार्म सीवेज। ठीक है, अब सैनिटरी सीवेज क्या होता है ये आप लोग को मैंने वहां पर पहले क्लियर कर चुके थे कि जो हमारा डोमेस्टिक सीवेज है, domestic sewage, domestic sewage plus industrial sewage, industrial sewage is called sanitary sewage. क्या होगा? सैनिटरी सीवेज। आई बात समझ में? यानी कि जहां पर हम सैनिटरी सीवेज का नाम लेंगे उसको तुरंत समझ जाना domestic sewage plus industrial sewage की बात हो रही है। आई बात समझ में? और अगर हम स्टार्म वाटर या स्टार्म सीवेज कहें तो समझो कि बारिश की पानी की बात हो रही है, जब वर्षा होगी तो वो पानी बहेगा। ठीक है, तो जब भी आपके क्या है कि सीवर लाइन में, किसी भी सीवर लाइन में सैनिटरी सीवेज और स्टार्म वाटर दोनों अलग अलग पाइपों में क्या हो, जो है ट्रीटमेंट प्लांट तक ले जाए जाए। तो जब अलग अलग पाइपों में, यानी दो पाइपें बिछानी पड़ेंगी, एक पाइप में क्या होगा, बारिश का पानी बहेगा, एक पाइप में क्या होगा, जो है पूरा ये सीवेज बहेगा। तो ऐसा प्रयागराज में भी ऐसा होता है, सेपरेट सिस्टम है, यानी नाली के माध्यम से बाहर बाहर क्या हो रहा, बरसात पानी बहता रहता है और अंदर नाला में क्या होता है, नाले में जो है पूरा हमारा सीवेज, सैनिटरी सीवेज बहता रहता है। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्या, सेपरेट सिस्टम। सेपरेट सिस्टम मतलब समझ गए ना कि सैनिटरी और स्टार्म अलग अलग लेके जाया जा रहा है ट्रीटमेंट प्लांट तक। ठीक है, सैनिटरी सीवेज को हमेशा भूमिगत पाइप के द्वारा, जबकि स्टार्म को खुली नालियों के द्वारा ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, यानी कि खुली नाली रहती है उसके माध्यम से बरसात का पानी जाता है और जो हमारा जो है गटर के थ्रू जमीन के नीचे पाइप डालने डली होती है उसके द्वारा क्या होता है, हमारा जो है सैनिटरी सीवेज जाता है। सुटेबिलिटी की अगर बात करें, जहां वर्षा कम हो, वर्ष वर्ष भर वर्षा की तीव्रता समान न हो, अर्थात ऐसा स्रोत जहां पर वर्षा एक सीजन में सीमित हो, वहां पर हम लोग क्या करते हैं, ये सिस्टम अपनाते हैं। जैसे इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर, हर जगह लगभग यही सिस्टम अपनाया जाता है, जहां पर बारिश क्या हो, सीजन सीजन वाइज बस होता हो। ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग इसके फायदे और दोष की अगर बात करें या एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करें, आखिर ये सिस्टम के फायदे क्या हैं, सेपरेट सिस्टम के फायदे क्या हैं, जरा इसको जरा देख लीजिए। सेपरेट सिस्टम के फायदे बहुत जल्दी कवर करेंगे इसको। देखिए पहला फायदा क्या है इसका कि पृथक प्रणाली यानी सेपरेट सिस्टम अपनाना काफी सरल होता है, क्योंकि वाहित मल के लिए अलग से आज अलग से कम व्यास के सीवर पाइपलाइन जो है डाले जाते हैं और वर्षा का जल खुली नालियों में छोड़ दिया जाता है। तो पहला फायदा यह है कि बहुत कम डाया के पाइप अलग अलग डाले जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो है एक ही नहीं, एक ही में सब जब जाता है कंबाइंड में तो क्या होगा, बहुत बड़ी पाइपलाइन डालनी पड़ेगी डाया की। तो ये एक फायदा इसका ये है। सीवेज की मात्रा तूफानी जल की तुलना में बहुत कम होती है, सीवेज उपचार संयंत्र पर कम भार पड़ता है, यानी जो ट्रीटमेंट प्लांट है वहां पर जो एक्चुअल में जो सीवेज है वही जा पाता है, बाकी जो अलग वाला है बारिश का पानी वो हम ट्रीटमेंट प्लांट तक ना ले जाकर डायरेक्टली नदियों में ले जाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसमें ज्यादा दूषित ज्यादा दूषित तो, तो होता नहीं है। क्योंकि वाहित मल को वर्षा जल से अलग रखा जाता है, बरसाती नदी नाले के नदी नालों के पानी को के दूषित होने की संभावना कम रहती है, तो डायरेक्टली नदी नालों में डाल नदी में डाल दिया जाता है इसको। क्योंकि सैनिटरी सीवेज की मात्रा वर्ष भर एक जैसी रहती है, सीवर खंड निर्धारित करना सरल पड़ता है। अब हमेशा सीवेज क्या होगा, लोगों के घर से उतना ही निकलेगा, इंडस्ट्री से उतना ही निकलेगा, ज्यादा तो रहेगा नहीं, मात्रा बढ़ेगी नहीं, क्योंकि क्या होगा, बरसात वाला तो अलग जा रहा है। वर्षा जल के उपचार की कोई आवश्यकता नहीं है रहती, उसे सीधा नदी में बहा सकते हैं। तो ये इसकी क्या है, फायदे हैं। दोष क्या है, यदि सैनिटरी सीवेज की भांति वर्षा जल के लिए भी अलग से भूमिगत निकास नालियां बनाई जाए तो इस प्रणाली पर बहुत अधिक व्यय आता है। अब दो दो सीवर लाइन अलग से डालोगे, एक तो जमीन के नीचे, एक बाहर से नाली बनाओगे, तो खर्चा बढ़ जाएगा, ठीक है, तो खर्चा इसका थोड़ा ज्यादा आता है। दो अलग अलग नालियों के निर्माण और अनुरक्षण पर पर्याप्त दिक्कत भी आती है, क्योंकि सभी कार्य जो है क्या होता है, डबल हो जाता है, तो इसलिए इस पर खर्चा थोड़ा ज्यादा आता है, समस्याएं भी आएंगी कि दोनों को ध्यान में रखना पड़ता है। क्योंकि घरेलू सीवेज की मात्रा चौबीसों घंटे में बहुत अधिक परिवर्तन होता रहता है, इसलिए न्यूनतम प्रवाह के समय सीवर में स्वतः शोधी वेग उत्पन्न नहीं हो पाता है। यानी कि जैसे शाम रात के टाइम तो सीवर लाइन बहुत कम हो जाता है ना, तो स्वयं वो पानी बह नहीं पाएगा, ठीक है, जब बहुत ज्यादा रहेगा तभी बहेगा, तो ये भी एक समस्या आती है। संकरी गलियों में पृथक प्रणाली के लिए दोहरी भूमिगत नालियां बिछाने में दिक्कत आती है। अब कहीं पर पतली गली है, वहां पर कैसे आप दो दो नाली बिछाओगे, प्रॉब्लम करेगा, तो ये भी समस्या आती है। समतल क्षेत्रों की खुली नालियों में उपयुक्त अनुलंब ढाल उपलब्ध न होने पर वर्षा जल नालियों में एकत्रित हो जाते हैं। अब जैसे देखे होंगे जगह जगह पर पूरा जो है बारिश जब होता है तो पूरा क्या होता है, नाली भर जाती है, क्योंकि वो क्या होता है उतना अच्छा जो है उसको एग्जिट नहीं मिल पाता है, स्लोप नहीं रहता है, तब पर भी पानी वहां पर भरा रहेगा, मच्छर पनपेंगे, ये सारी समस्याएं इसमें आती हैं, ठीक है, सेपरेट सिस्टम में।
अब हम बात करेंगे कंबाइंड सिस्टम। कंबाइंड सिस्टम में अगर हम लोग देखें संयुक्त प्रणाली में, तो इसी के पूछा था लाभ और हानि, तो इसका भी लाभ हानि देखेंगे। इस प्रणाली के अंतर्गत सैनिटरी सीवेज और स्टार्म वाटर दोनों एक ही पाइप में स्थानांतरित किए जाते हैं, यानी एक ही पाइपलाइन डली होगी और उसमें वर्षा का भी पानी जाएगा और जब वर्षा नहीं होगा तब पर भी बहता रहेगा, यानी कि दोनों पानी जाता है, सैनिटरी वाला भी जाएगा और वर्षा का पानी सब एक साथ बहेगा, उसको बोलते हैं कंबाइंड सिस्टम। ये जो सुटेबिलिटी की बात करें, ऐसे क्षेत्र जहां वर्षा अधिक हो, जैसे जहां पर बारिश बहुत ही ज्यादा हमेशा होता रहता है, बारह महीने लगता है होता है बारिश, वहां पर ज्यादा क्या करते हैं, इसी तरह का सिस्टम अपनाते हैं। जल जल जो है, जनसंख्या घनी हो, गलियां पतली पतली हो, मैदान समतल हो, वहां पर भी ये अपनाएंगे। भाई अब गली पतली है तो वहां पर एक ही सिस्टम लगा देंगे, उसी में दोनों जाएगा। आई बात, उसको बोलते हैं कंबाइंड सिस्टम, सेपरेट फिर नहीं यूज करेंगे, अलग अलग नहीं यूज करेंगे, तो दोनों पानी क्या होगा, सीवेज एक ही में जाएगा। अगर इसके लाभ हानि की बात करें, कंबाइंड सिस्टम के संयुक्त प्रणाली के लाभ हानि पूछा है ना, तो इसके लाभ हानि की बात करें तो क्योंकि इस प्रणाली में घरेलू सीवेज, देखिए हमारे नोट्स में ना ये लाभ हानि नहीं था, इसीलिए मैं ऐड किया हूं क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया है, तो जैसा परिवर्तन करता है उसी हिसाब से आपको देना पड़ता है कंटेंट। क्योंकि इस प्रणाली में घरेलू सीवेज तथा वर्ष वर्षा जल एक ही सीवर खंड में बहता है, इसकी देखभाल मरम्मत आसानी रहती है। इस प्रणाली को स्थापन लागत या दोहरी सीवर प्रणाली से कम होती है, तो खर्चा भी कम आता है और एक ही बार मेंटेनेंस भी करना पड़ेगा, देखभाल एक ही पाइपलाइन का करना पड़ता है, तो ये फायदा है। वर्षा जल के प्रवेश से सीवरों में पर्याप्त निस्सरण बना रहता है। भाई जब बारिश का पानी हमेशा जाता रहता है तो क्या होगा, पानी का बहाव भी तेजी के साथ होता है इसमें, ठीक है। वर्षा जल के मिलने पर सीवेज की दूषणता दूषणता दूषता क्या होती है, कम हो जाती है। अब जो बहुत ज्यादा गंदगी रहेगा, बदबू करता रहेगा, जब बारिश का पानी मिलेगा तो उतना बदबू नहीं करेगा, ठीक है। ट्रीटमेंट में भी ज्यादा समस्या नहीं आती है। संयुक्त प्रणाली में सीवर पाइपों का व्यास बड़ा होता है, इनकी सफाई करने में थोड़ा सा कम परेशानी होती है। भाई अंदर घुसेगा कोई भी खड़ा होके भी साफ कर सकता है। संकरी गलियों के लिए संयुक्त प्रणाली ठीक रहती है क्योंकि एक ही पाइपलाइन बिछाना होता है, ठीक है। आगे बात करते हैं इसके दोष क्या है, कंबाइंड सिस्टम के दोस्त क्या दोष क्या है, आखिर क्या इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। किसी के अगर फायदे कुछ हैं तो कुछ दोष भी हो सकता है ना। इस प्रणाली में बड़े माप के भूमिगत सीवर पाइपलाइन डालने पड़ते हैं, तो यह समस्या है। बहुत बड़ा जो है डाया का डालना पड़ेगा जिससे खर्च अधिक आएगा। बड़े व्यास की भारी सीवर पाइपों के लिए अधिक खुदाई करनी पड़ती है, खुदाई ज्यादा करना पड़ेगा, काफी गहराई तक करोगे तभी आप डाल सकते हो, ठीक है। सीवर लाइन नर्म मृदा सीवरों के स्वयं के भार से ही इनके नीचे धंस जाने की संभावना बनी रहती है। जहां मुलायम सॉइल रहेगा वहां पर लोड ज्यादा पड़ेगा तो नीचे दब भी जाएगा, ठीक है। आगे बात देखें, इंग्लिश को हिंदी में लिख दें भैया, इंग्लिश अब देखो बोल तो रहा हूं ना, लिखने की क्या जरूरत है, मैं बोल तो रहा हूं ना, चीजों को आपको बता दे रहा हूं जो इंग्लिश में लिखा हूं। अब एक एक करके पूरा लिखूं तो थोड़ा सा समय ज्यादा व्यतीत होता है। आप जो सोचते हैं ना कि एक एक चीजों को ऐड कर रहा, एक बार आप ना हो तो खुद जितने लोग सोचते हैं कि बहुत जल्दी ये चीजें बन जाती हैं, एक बार आप खुद क्वेश्चन को ऐड करिए वर्ड में और उसके बाद क्वेश्चन लगाइए सब कुछ, तो देखिए कितना समय लगता है, बहुत समय लगता है। तो इसलिए चीजों को जितना हो सकता है हम उतना आपको करके दे रहे हैं, ठीक है। बहुत समय लग जाता है इन सब चीजों को बनाने में। अभी अभी क्लास लूंगा उसके बाद फिर बनाऊंगा बैठ के, ठीक है। इसके आगे का अभी जितना है उतना पढ़ा रहा हूं आपको, तो फिर बार थोड़ा सा और बचा है, आज इसको कंप्लीट कर देंगे। आज उधर बीसी भी कंप्लीट हो गया थर्ड सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर का भी दो सब्जेक्ट कंप्लीट, आपका भी दो सब्जेक्ट कंप्लीट। चलिए आगे बात करते हैं। शुष्क ऋतु में, शुष्क ऋतु मतलब जैसे बारिश नहीं हुआ गर्मी के मौसम में, अब बारिश तो नहीं होगा वहां पर, तो जब बारिश नहीं होगा तो और डाया भी बहुत ज्यादा है तो डिस्चार्ज कम हो गया ना भाई, डाया बहुत ज्यादा है, बारिश भी नहीं हो रहा, तो पानी क्या होगा, वो वेस्टेज जो सीवेज है वो बहुत कम बहेगा। तो जब कम बहेगा तो जो ठोस पदार्थ है क्या है उसमें, वो नीचे बैठ जाएंगे, फिर वो चोक होने लगेगा, ये भी समस्या आती है। वर्षा जल को सामान्यतः दूषित नहीं होता है, सीवेज से मिलकर अभी दूषित हो जाता है, तो वैसे तो दूषित नहीं रहेगा, वैसे तो चाहे तो नदी में डाल सकते हैं, लेकिन जब उसमें मिल जाएगा तो क्या होगा, वो भी दूषित हो जाएगा, तो ये भी समस्या आती है। भारी वर्षा होने पर सीवरों में दूषित जल जो है बाहर आने लगता है, जिससे वातावरण दूषित हो जाता है। तो दिल्ली वगैरह में ऐसा मैं बहुत देखा हूं भाई, इतना प्रेशर बन जाता है नाले में ना, तो पूरा ऐसे जो मैनहोल कवर है वो ऊपर ऐसे फेंक देता है ऊपर, सोचिए। तो ये सिस्टम बहुत ज्यादा नुकसान भी पहुंचाता है, ठीक है, क्योंकि दिल्ली वगैरह में कंबाइंड सिस्टम है, वहां पर पूरा ढक्कन है ऊपर फेंक देता है, पानी इतना भर जाएगा। तो बारिश के टाइम बहुत ज्यादा अगर बारिश हो गया तो पूरा सीवर लाइन क्या होगा, भर जाता है पानी उसमें। पंप तथा उपचार संयंत्रों में संयंत्रों पर अधिक भार पड़ता है, यानी जो ट्रीटमेंट प्लांट है उस पर लोड ज्यादा पड़ेगा, बहुत पानी क्या करेगा, ट्रीटमेंट करेगा, तब जाके पानी को नदी में डालेगा। तो इसीलिए कंबाइंड सिस्टम में थोड़ा सा थोड़ा सा परेशानी भी होती है, ठीक है, उपचार करने में समस्या आती है या ट्रीटमेंट करने में। पार्शियली सेपरेट सिस्टम की अगर बात करें हम, पार्शियली सेपरेट सिस्टम की बात करें तो इसमें जरा देखिए ये क्या है, पार्शियली सेपरेट सिस्टम में क्या होता है, ये तो आंशिक रूप से अलग, आंशिक रूप से यानी कि पार्शियली है, तो यहां पर हम थोड़ा अलग करते भी हैं नहीं भी करते हैं, ये मान के चलिए आप लोग। तो इस प्रणाली के अंतर्गत sanitary sewage and storm sewer का कुछ भाग एक पाइप में तथा शेष बचा हुआ भाग दूसरे पाइप में, यानी मिला तो होगा, बात समझ रहे हैं, दोनों पानी मिला होगा, कुछ दो पाइप बिछा देंगे और कुछ पानी इसमें, कुछ सीवेज इसमें, कुछ सीवेज इसमें, दोनों में जाने देते हैं, तो इसीलिए इसको पार्शियली सेपरेट सिस्टम बोलते हैं, यानी कि आंशिक रूप से जो है अलग है ये। तो आंशिक रूप से जो है सेपरेट मतलब पृथक्करण, ठीक है, तो ये आंशिक रूप से पृथक्करण पद्धति है ये। तो ये जो है क्या होता है, सैनिटरी सीवेज और स्टॉर्म सीवेज दोनों मिक्स रहते हैं, लेकिन कुछ भाग एक पाइपलाइन में, कुछ भाग एक पाइपलाइन में, इस तरह से बहते हैं। यह प्रणाली महानगरों में प्रदान की जाती है, जो बहुत बड़े बड़े सिटी हैं उसमें देखने को मिलता है ये प्रणाली, ठीक है। मुंबई वगैरह में ऐसा सिस्टम है। क्लियर। आगे बात करते हैं इसके फायदे और नुकसान क्या है, जरा देखिए, इसके ज्यादा फायदा नुकसान है, ठीक है, जरा देखिए। गुण की अगर बात करें, इसमें पहला पॉइंट देखिए, इस व्यवस्था से घरेलू सीवेज के साथ घर की छतों व आंगनों से बहता पानी वर्षा जल एक ही सीवर में चला जाता है। घरेलू जल निकासी क्या होती है, ज्यादा अच्छी रहती है। यह प्रणाली मितव्ययी है, क्या है, खर्चा ज्यादा कम, ज्यादा नहीं आता, क्योंकि सीवरों का माप व्यवहारिक होता है, बहुत ज्यादा माप का जो है हमें सीवर लाइन नहीं बिछाना होता है। यह न ही अधिक बड़ा और न ही बहुत छोटा होता है। घरों से निकलने वाला वर्षा जल की मात्रा ज्यादा नहीं होती है, कमी रहती है, तो दोनों मिक्स होकर बहता रहता है। वर्षा जल के प्रवेश के कारण घरेलू सीवर जल निकास पाइप स्वयं ही साफ हो जाते हैं, यह इसका फायदा है, ठीक है। ओवरफ्लो नहीं हो पाते हैं, क्योंकि जब भी बारिश होगा तो दोनों भरकर बहने लगेगा, जब बारिश नहीं होगा तो किसी एक ही में पानी बहता रहेगा, सीवर लाइन बहता रहेगा, तो ये फायदा है ना इसका, ठीक है। सीवेज का पंपन कम करना पड़ता है, क्योंकि वर्षा जल तूफानी जो है पानी स्वतः भू ढालों पर बह जाता है, तो जो जमीन का ढाल वगैरह होगा वहीं से वर्षा का पानी निकल जाएगा। जब क्षेत्र चपटा लगभग समतल हो तब आंशिक पृथक प्रणाली यानी कि पार्शियल सेपरेट सिस्टम, आंतरिक आंशिक पृथक प्रणाली ठीक रहती है, क्योंकि जहां पर क्षेत्र क्या है, समतल है, पानी सही से नहीं बह पा रहा है, वहां के लिए ज्यादातर ये जो है उपयोग करते हैं। जब संयुक्त सीवर प्रणाली डालने के लिए आवश्यक फंड उपलब्ध न हो तब आंशिक पृथक प्रणाली मितव्ययी रहती है, क्योंकि कंबाइंड वाला अगर जहां पर नहीं डाल पा रहे हैं वहां पर हम ये पार्शियल सेपरेट सिस्टम यूज कर सकते हैं। नए क्षेत्रों के लिए यह प्रणाली संतोषजनक रहती है, जैसे कोई नया शहर बस रहा है तो वहां पर ज्यादातर यही प्रणाली हम लोग क्या करते हैं, अपनाते हैं। आगे बात करेंगे दोष इसकी क्या है, इसके क्या नुकसान है। दोष ज्यादा नहीं है। वर्षा न होने पर, कम होने पर घरेलू सीवर में राखी या बालू सिल्ट इत्यादि जम जाती है, जिससे प्रवाह अवरुद्ध हो जाता है, क्योंकि उतना ज्यादा फ्लो नहीं हो पाएगा, एक पाइप तो खाली रह जाएगी, पहली वाली बहती रहेगी तो दूसरी वाली भी क्या होता है, बाद में उसमें बालू या मिट्टी भर जाएगा, जाम हो जाता है। अत्यधिक वर्षा होने पर सीवर अधिप्रवाहित होने लगती है और प्रवेश छिद्रों मैनहोल से पानी बाहर आने लगता है। तो वही सिस्टम इसमें भी होता है, जैसे हमारा जो है कंबाइंड में था, पानी तुरंत मैनहोल से पूरा ऊपर आ जाएगा बाहर। अधिक वर्षा जल सीवरों में घुस जाने पर सीवेज उपचार संयंत्रों पर अधिक भार पड़ता है, तो ये समस्या है, ट्रीटमेंट करने में थोड़ा सा कठिनाई होती है क्योंकि ट्रीटमेंट प्लांट तक ज्यादा सीवेज पहुंच जाता है, ठीक है। तो ये क्या था हमारा पार्शियल सेपरेट सिस्टम था, ठीक है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी।
क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा हाईलाइटेड क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अलग-अलग ही पूछ सक, अलग-अलग भी पूछ लेता है और एक ही में पूछ लेता है। ये क्या है कि difference between sewage system and water system, ठीक है, मल वहन पद्धति जल वहन पद्धति में अंतर लिखें। ये ज्यादातर आपसे अंतर पूछेगा या फिर अलग-अलग भी डिफरेंस पूछ सकता है। तो लिखेगा मल वहन पद्धति एवं जल वहन पद्धति को बताइए। ये कन्वेंस ऑफ सिस्टम है। क्या है? कन्वेंस ऑफ सिस्टम है कि हम लोग कैसे सीवेज को बाहर लेकर जाएं और उसका डिस्पोज करें, ठीक है। सीवेज को कैसे कन्वेंस करें, कैसे बाहर ले जाएं, स्थानांतरण करें सीवेज का, और उसके बाद उसको कैसे डिस्पोज करें, वही ये तरीका है यहाँ पर मलवहन पद्धति और जलवहन पद्धति। यानी कि हम लोग जो है सूखी विधि भी कर सकते हैं और गीली विधि भी कर सकते हैं, ठीक है। जब आप घरों में जो सीवेज यूज करते हैं, जब घरों को, घरों में क्या करते हैं आप, घरों में आप सीवेज जो हमारा निकल रहा है घरों से, ये क्या है, पानी के साथ जो बह रहा है, इसको बोलते हैं जलवहन पद्धति। जब आपके घरों से बाहर जो शौचालय बने होते हैं ना, अब वो क्या है, वहीं पर सेप्टिक टैंक बनाए होते हैं आप, तो फिर वो क्या है, वो मल वहन पद्धति है। यानी कि आप क्या कर रहे हो, वेस्टेज को फिर बाद में कहीं पर लोड करोगे, फिर लेकर जाओगे, फेंकोगे, तो क्या हो जाएगा, मल वहन पद्धति। चलिए इसी में दोनों में हम लोग अंतर देख लेते हैं, ठीक है। मल वहन पद्धति और जल वहन पद्धति, यानी कि ये जो है आ, वाटर सिस्टम है और सीवरेज सिस्टम, इसमें जरा देखिए मल वहन पद्धति में क्या होता है, विधि क्या है, ये मल वहन की यह एक सीधी और सरल विधि है। जलवहन पद्धति एक जटिल पद्धति होती है, ठीक है। शहरों में ज्यादातर जलवहन पद्धति अपनाई जाती है और गांवों में जो है मलवहन पद्धति अपनाई जाती है। पहले भी मलवहन पद्धति अपनाई जाती थी शहरों में, लेकिन अब बंद कर दी गई है। अब जलवहन पद्धति शहरों में अपनाई जाती है, ठीक है। निर्माण क्या है, इसके लिए सूखी लैट्रिन के अतिरिक्त कोई अन्य निर्माण की आवश्यकता नहीं है। यानी कि जो शौचालय बनाया जाता है वो घरों से बाहर बनाया जाता है और वहां पर टैंक रहता है। टैंक, दो टैंक बनाते हैं, एक टैंक में हमारे शौचालय का जो मल है वो जाता रहता है, जब वो सूख जाता है, जब भर जाएगा तो दूसरे वाले में जाने लगता है। पहला वाला जब सूख जाएगा उसको मशीन द्वारा या फिर पहले मैनमेड द्वारा काम करते थे, अब तो मशीन आ गई है, उससे निकाल कर और फिर ले जाकर बाहर क्या करते हैं, निपटान करते हैं, डिस्पोज करते हैं। लेकिन जलवाहन पद्धति में क्या होता है कि ये फ्लश शौचागार बनाते हैं, वो भी घर के अंदर ही। ये नगर में ज्यादातर देखने को मिलता है। आप शौचालय करेंगे, फ्लश बटन दबाएंगे, पानी के साथ मल क्या होगा, सीवर लाइन में चला जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, जलवाहन पद्धति हो गई। ये मलवाहन पद्धति में क्या होता है, आप समझ ही रहे हो कि ये क्या है, घर से बाहर बना होता है।
जल मांग, जल की डिमांड जो है पानी की आवश्यकता इसमें बहुत कम पड़ती है, यानी कि प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 30 लीटर पानी से भी कम काम चल जाता है, यानी 30 लीटर से कम में भी काम चला लेता है। सोचिए दसों लीटर में लोग काम चला लेते हैं। घर से बाहर अगर शौचालय है तो एक बाल्टी पानी लेके जाकर शौच करके चले आते हैं। तो ये क्या है, मलवहन पद्धति है। जलवहन पद्धति में इसमें पानी की ज्यादा आवश्यकता रहती है, एक बार नहीं तो दो बार नहीं तो तीन बार फ्लश दबा के जो है लोग क्या करते हैं, मल बहाते हैं। ठीक है, तो ये प्रति व्यक्ति पानी प्रतिदिन 100 से 135 लीटर पानी की इसमें आवश्यकता होती है। बस फ्लश बटन दबाए पानी बहने लगा। ठीक है, ये जो है अगर हम बात करें लागत, इसमें लागत की बात करें, यह सस्ती पद्धति है जो निर्धन गरीब लोग हैं उनके लिए ज्यादा उपयुक्त है। ये महंगी पद्धति होती है जो जिनके पास धन के अभाव में सभी नगर पालिका सीवर प्रणाली नहीं डाली पा, डाल पाती है। तो ये समस्या ये आती है कि सभी शहरों में तो ये सिस्टम नहीं अपना सकते क्योंकि ये महंगी पद्धति है। ठीक है, कुछ शहरों में है, कुछ शहरों में यही पद्धति है। आप ना नहीं तो सेप्टिक टैंक बनवाते हैं कि नहीं, शहर में लोग बनवाते हैं, तो ये यूज करेंगे पानी के साथ, भले सेप्टिक टैंक में चला जाएगा लेकिन वो बहेगा नहीं ना नाले के साथ। नाले के साथ कुछ ही शहर में हर रहा है, जैसे इलाहाबाद में अब हो गया पूरा, बहुत इलाहाबाद में भी अभी कुछ एरिया में ये सिस्टम नहीं है, मलवहन पद्धति नहीं है, वहां पर भी लोग सेप्टिक टैंक बनाकर उसी में जाता है, फिर उसको क्या करते हैं, मशीन द्वारा बाहर निकलवा कर ले जाकर फेंकवाते हैं। तो अभी भी कहीं कहीं पर शहरों में जलवहन पद्धति नहीं है। श्रमिक इस पद्धति के लिए कुशल व तकनीक व्यक्ति की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसके लिए तकनीकी लोगों की आवश्यकता पड़ती है। गटर लाइन डालेंगे, ट्रीटमेंट प्लांट तक ऑटोमेटिक जाएगा सीवर लाइन बह के। वातावरण क्या होता है, यह एक अस्वास्थ्यकर पद्धति है, इसमें वातावरण क्या होता है, दूषित रहता है, मल खुले कुंडों में पड़ा रहता है, सड़ता रहता है, आसपास अगर रच्चू खुला हो गया, थोड़ा बहुत भी थोड़ा बहुत भी अगर खुला रह गया तो बदबू देने लगता है ये वाला। ठीक है, इसमें क्या है, इससे वातावरण दूषित नहीं रहता है, किसी आदमी या व्यक्ति की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ऑटोमेटिक क्या होता है, पानी के साथ मल बहता रहता है। दृश्य की बात करें अगर तो मलमूत्र जब खुली बैलगाड़ियों से नगर वगैरह के हम बाहर ले जाते हैं ना, तो लोगों को बहुत ज्यादा घृणा होती है उससे, लोग परेशान हो जाते हैं, बदबू करता है, शोभा नहीं देता। ये क्या है, ये मलमूत्र भूमिगत नालियों से बाहर ले जाया जाता है, नगर की शोभा बिगड़ निखरती है और जो है बिगड़ती नहीं है। ठीक है, तो ये काफी सही रहता है, ये उतना ज्यादा अच्छा नहीं रहता, लेकिन इसकी जगह पर अब गाड़ी वगैरह आ गई है अच्छा खासा, वो भर के लेके चली जाती है। आगे बात करेंगे यहाँ पर निर्माण की बात करें, कमरों का निर्माण सतत नहीं हो पाता, सूखी लैट्रिन मुख्य भवन से हटकर बनानी पड़ती है, जहां तक धूप वर्षा में जाने में परेशानी होती है। तो गांव वगैरह में देखते होंगे ना, लोग बाल्टी वगैरह लेके जाते हैं, बारिश होने लगती है तो ले जाने में भी समस्या होती है बाल्टी वगैरह। ठीक है, गांव और शहर में क्या है, एक ही घर के कमरे में, वहीं पर पूरे घर में कमरे के किनारे कहीं पर बना होता है, ठीक है, सटाकर बना देते हैं, तो ये अंदर ही बनाई जाती है, तो खराब मौसम में भी लोग यूज कर सकते हैं अच्छी तरह से।
भौम जल मल मूत्र भूमि से रिसने से क्षेत्र का भौम जल भी दूषित होता है। अब वो टैंक में रहेगा तो नीचे पानी रिस कर चला जाता है, जिससे क्या होता है कि नीचे का जो पूरा पानी का लेवल है, ठीक है, वो सब भी क्या होता है जो है वो सब भी क्या होता है, वो सब भी पूरा दूषित हो जाता है, ठीक है। मल मूत्र की पक्की नालियों सीवर में बहता है, अतः भौम जल पेयजल क्या होता है, सुरक्षित रहता है, ठीक है, क्योंकि वो नाली में बहेगा, नीचे का जो पानी है सीवर वाला वो जो है हमारा गंदा नहीं रहेगा, ठीक है। जो नीचे पानी अंडरग्राउंड है इसकी वजह से जो है क्या होता है, शुद्ध रहता है। आ, आई बात समझ में? क्या वो आवाज नहीं सही जा रही है क्या? आवाज नहीं सही आ रही है क्या शिवशंकर? अब सही है? चलिए, सभी लोग इन सब चीज थ्योरी ज्यादा से ज्यादा लिखिए तभी नंबर पाएंगे। सोचिए कि ऐसे शॉर्टकट लिख के चले हैं गोचू मोचू करके ना, तो फिर नहीं मिलने वाला नंबर। जितना ज्यादा कंटेंट देंगे और ठोस ठोस number wise point wise content देंगे, उतना ही आप अच्छे नंबर पाएंगे। पास होने को तो सभी पास हो सकते हैं, लेकिन कंटेंट देना मेन थिंग है। अब आप सोचिए गोचू मोचू करके ऐसे चले आए दो चार पॉइंट लिख के, तो उससे काम नहीं चलने वाला। कंटेंट अच्छा खासा लिख के रखिए आप, और तभी वहां पर लिख सकते हैं। हम कंटेंट आपको देने में कभी कमी नहीं करते, जितना ज्यादा हो सकता है कंटेंट आपको देते रहते हैं, ठीक है, इसलिए कंटेंट में कमी मत करिए। आई बात समझ में? चलिए सामाजिक स्तर की बात करें, आज के सभ्य समाज पर कलंक है कि एक मनुष्य का मल दूसरा आदमी सिर पर उठाता फिरे। यह भी एक कहने की बात हो गई है आजकल, ठीक है, कि भाई हम उनके घर जाके क्यों सफाई करें, ठीक है, देखते हैं थोड़ा सा हीन भावना से लोग देखते हैं उनको जो मल वगैरह साफ करते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। विकसित समाज में यहाँ पर क्या है कि ये जो है स्वतः नगर से बाहर बहकर चला जाता है, इसमें किसी व्यक्ति की आवश्यकता नहीं होती है। जाति वर्ग में अगर बात करें तो यह पद्धति एक विशेष वर्ग पर थोपी जाती है कि यहाँ फला व्यक्ति लोग आएंगे तो इसको सफाई करेंगे या जो है खाली करेंगे या उसमें गाड़ी पर ला देंगे, तो ऐसा नहीं है। आ, इसमें थोड़ा सा क्या होता है, ऐसा जाति वर्ग लोगों पर फोकस किया जाता है, ठीक है, तो इससे क्या होता है लोग एक दूसरे ऊपर घृणा करते रहते हैं। लेकिन इसमें क्या है, ऐसा नहीं है, इसमें सफाई वालों के अतिरिक्त इस पद्धति को चलाने के लिए किसी विशेष वर्ग को कोई जरूरत नहीं रहती है। जिसकी नौकरी पक्की सफाई कर्मी वो करा नौकरी, नहीं करा तो कोई बात नहीं। लेकिन इसमें गांव वाले बुलवाते हैं यार फला व्यक्ति को लेते आओ, जो है ये जो है क्या बोलते हैं उसको, आ, जो सफाई करते हैं मतलब शौचालय वगैरह में स्वीपर वाले जो है उनको बुला के लाओ। तो ऐसा नहीं है, ये अब ऐसा सिस्टम नहीं है, पहले लोग यही करते थे, तो ये सिस्टम अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है। भविष्य की बात करें, इस घृणित पद्धति का कोई भविष्य अब किसी भी सभ्य समाज में नहीं है, तो अब ये ज्यादातर नहीं यूज होता है, अब यही पद्धति ज्यादातर अपनाई जाती है। ये पद्धति अभी भी है, लेकिन अब थोड़ा सा मॉडर्न कर दिया गया है। अब क्या है, सेप्टिक टैंक बनाकर अब उसी में सब जाता है फ्लशिंग द्वारा ही, और एक गाड़ी आती है, बढ़िया से टैंक रहेगा और उसमें जो है मशीन लगाकर खींच के फिर बाहर ले जाकर फेंक देता है। तो अब ये थोड़ा सा टेक्नोलॉजी बढ़ गया है, नहीं तो पहले बहुत ज्यादा दिक्कत थी, ठीक है। तो यह पर जाकर आपका ये कंप्लीट होता है। अब आई बात समझ में? चलिए अब इसमें एक पार्ट और रह गया है, वो कल आपको कवर कर लेंगे, तो ये हमारा जाके चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, फिर सॉइल स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। तो कल एक पार्ट और कंप्लीट किया जाएगा, तो जाके ये कंप्लीट हो जाएगा अच्छे से, ठीक है। एक्चुअली आज बीसी बहुत ज्यादा ले लिए, उनकी दो घंटा से ज्यादा क्लास चली और आपकी भी चली, सुबह भी हम लिए थे अर्थक्वेक, ठीक है। तो एप्लीकेशन वाले अर्थक्वेक वहां पर कंप्लीट हो गया अच्छे से आप लोग का। अभी जिस जिसके कोर्स में नहीं अपलोड होगा हुआ होगा वो अभी अपलोड हो जाएगा। चलिए तो कल एक क्लास और इसकी लेंगे, सभी लोग आइएगा छह बजे, और फिर परसों से जो है सॉइल स्टार्ट कर देंगे, तब तक कंटेंट रेडी कर ले रहे हैं, ठीक है। हाँ हाँ जी, चलिए, नहीं आप कौन, आप नहीं क्लास चलाएंगे क्योंकि अर्थक्वेक कंप्लीट हो गया, अभी कंटेंट बनाने दीजिए, थोड़ा समय दे दीजिए हमें, कंटेंट बनाने दीजिए, धीरे धीरे चलाने दीजिए। कंटेंट ही नहीं रहेगा तो क्या आप फिर देखेंगे, हमें क्वेश्चन एनालिसिस करना पड़ेगा ना, देखना पड़ेगा प्रीवियस ईयर, अभी दो पिछले तीन साल के पेपर वो नहीं देखे हैं, ठीक है, तो उसको देखूंगा तब ना सॉइल का आगे बनाऊंगा, ठीक है। चलिए तो सभी लोग हाँ ध्यानपूर्वक जो है, हम्म, आदर्श वो खत्म हो गया ना आपका जो अर्थक्वेक है, वीडियो भी तो अपलोड हो गया है। चलिए ओके, कल सभी लोग आइए और लोगों को बताइए भी, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर भी करिए आप लोग, ठीक है। जब अगर चैनल को नहीं लाइक किए, लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए फटाफट, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए, लोगों को बता भी दीजिए। अब बीच बीच में हम बोलते रहें तो अच्छा भी नहीं लगता, ठीक है, आप लोग खुद समझदार हैं और लोगों को ज्यादा से ज्यादा बता दीजिए जाके क्लास करें। यहाँ पर हम डेली लेंगे क्लास, परेशान मत होइए। जब छुट्टी करना होगा एक आध दिन तो हम आपको बता देंगे कि हाँ भाई आज नहीं ले सकते या कोई समस्या है, ठीक है। चलिए अब लाइट भी देखिए, लाइट की समस्या रहती है लेकिन इन्वर्टर से काम चल जाता है अपना, ठीक है। कभी कदार अगर लगातार ले रहे हैं क्लास तो दिक्कत होती है। एग्जाम पोस्टपोन्ड वगैरह नहीं होगा, अगर रजिस्ट्रेशन फॉर्म पंद्रह तारीख तक भरा जाएगा तब नहीं पोस्टपोन्ड होगा, अगर नहीं भरा पाएगा तो पोस्टपोन्ड होने के चांसेस है, डिपेंड अपॉन आपका एग्जामिनेशन फॉर्म। चलिए ओके, बाय बाय।